हेलो एवरीवन, मैं विवेक सिंह आप सभी का हार्दिक अभिनंदन इस्तकबाल करते हुए आपका आपके परिवार SuperCoaching Bihar by Testbook पर स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सभी? आ जाएं फटाफट आ जाएं। KGF good evening, good evening, good evening. और क्या मैं आप सभी के बीच लाइव हूं और मेरी आवाज़ आप सभी तक जा रही है? बिल्कुल जारी होगी दोस्त, बेहतर तरीके से जारी होगी, शानदार धारदार जबरदस्त तरीके से आपको सर क्या मेरी आवाज़ जारी होगी। तो आज आप फटाफट जुड़ जाएंगे सारे, है ना? हेलो, चलो ठीक है, <clears throat> आ जाओ फटाफट जुड़ जाओ सारे, है ना? और आज आज हम सर क्या फिर से तैयारी करने वाले हैं किसको सर? फिर से हम सर क्या तो जो आपके टॉप क्वेश्चंस हैं उन टॉप क्वेश्चंस को डील करेंगे, और जो ऐसे सवाल जो सर क्या सीधे एग्जाम में आएंगे और सीधे सर क्या आपको सिलेक्शन दिलाएंगे, ऐसे सर क्या सवालों को हम आपके साथ डील करने वाले हैं, है ना? बहुत बढ़िया, शानदार। प्रिंस कुमार स्वागत है। विनोद, विनोद बेटा जी आपका भी स्वागत है, welcome welcome my friend welcome, है ना? चलो और सीधे सर क्या एक बार सेशन को शेयर वेयर कर दिया जाए दोस्तों के बीच, है ना? बहुत बढ़िया, चलिए <clears throat> आ जाओ। देखो आ जाओ, आज क्लास को शुरू करते हैं और बात करते हैं क्या सर। देखो सर क्या इंट्रोडक्शन है आपका सर मिक्स क्वेश्चन ऑफ Science पे, और पहला सवाल आप सभी के सामने आ गया। सर देखो पहला सवाल क्या है सर, देखो पहला सवाल आप सभी से पूछता है कि वेंचुरी ट्यूब का प्रयोग। देखो मेरे सरकार क्या कह रहा है सवाल, सर सवाल कह रहा है आप सभी से कि वेंचुरी ट्यूब का प्रयोग किया जाता है किस लिए? भूचाल की तीव्रता को मापने के लिए, यानी भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए, घनत्व ज्ञात करने के लिए, आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने के लिए, या द्रव्य के प्रवाह की दर को ज्ञात करने के लिए। किसके लिए सरकार जरा मुझे बताओ, किसके लिए आपके वेंचुरी ट्यूब का प्रयोग किया जाता है जरा मुझे बताओ। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, <clears throat> बहुत शानदार, बहुत शानदार। बताओ सर कि किसके लिए सर क्या वेंचुरी ट्यूब का प्रयोग करते हैं? भूचाल की तीव्रता मापने के लिए, घनत्व ज्ञात करने के लिए, आपेक्षिक आर्द्रता, आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने के लिए, या, या द्रव्य के प्रवाह की दर को ज्ञात करने के लिए, किसके लिए करते हैं बताओ। आवाज ठीक जा रही है, भोलेनाथ फॉरएवर, है ना? <clears throat> गुड इवनिंग बेटी पतो। अच्छा जी <laughs> देखो सर, देखो क्या होगा सर, पहले का डी सिंपल सर, देखो सिंपल से जवाब होगा। आवाज ठीक जा रही है ना आज? भूचाल की तीव्रता मापने के लिए घनत्व ज्ञात देखो दोस्त, वेंचुरी ट्यूब, वेंचुरी ट्यूब का प्रयोग किसके लिए करते हैं महाराज? देखो जो वेंचुरी ट्यूब है ये द्रव्य की प्रवाह की दर को याद करने में। देखो जो द्रव्य है, जो लिक्विड है, लिक्विड का फ्लो किस तरीके का होगा, कैसा होगा या कितना होगा, उसको सर क्या तो उसको वेंचुरी ट्यूब में सर उसको प्रयोग करते हैं, जो कि सर क्या कुछ इस प्रकार से होता है। इस बात को आप सारे याद रखो किस प्रकार से होता है सर, ये कुछ इस प्रकार से होता है, जहां पर द्रव्य के प्रवाह की दिशा, जहां पे द्रव्य के प्रवाह की दिशा और प्रेशर को मेजर करने का कार्य करते हैं, याद रखोगे सर क्या द्रव्य के प्रवाह की दर ज्ञात करने के लिए सर किसका प्रयोग करते हैं, वेंचुरीमीटर का प्रयोग करते हैं, याद रखोगे। और साथ ही साथ भूचाल, भूचाल, भूचाल की तीव्रता को मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं सर, याद रखोगे the seismometer, the seismometer, the seismometer का प्रयोग करते हैं भूचाल की तीव्रता के लिए। सर को घनत्व, घनत्व अब अलग अलग घनत्व को अलग अलग चीजों से ज्ञात करते हैं, याद रखोगे। और आपेक्षिक घनत्व को किससे, तो याद रखोगे सरकार, सरकार याद रखोगे हाइग्रोमीटर, याद रखोगे सर क्या, देखो जो हाइग्रोमीटर है, हाइग्रोमीटर से सर क्या आपेक्षिक घनत्व को मापते हैं। So the answer will be in the finding the rate of flow of what liquid, इस बात को आप सारे याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट क्या कहते हैं सर, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। सर चेचक के टीके का विकास किसने किया? बताइए सर कि विकास किसने किया चेचक के टीके का, एक आसान सवाल है सर, सारे के सारे इस बात को आप बता दोगे। तो बताओ सर कि चेचक के टीके का विकास किसने किया? बहुत बढ़िया, अंकुर राज टेंथ ए, बढ़िया। Good evening, good evening, good evening, good evening, very good evening to all of you. और एक बार सारे सर क्या, सर क्या आए हो, जुड़ रहे हो, सेशन लाइक करते हुए आगे बढ़ते रहना। और आज दोस्त क्या कह रहा है सर, देखो कि चेचक के टीके का विकास किसने किया, एक आसान सा सवाल है, बहुत आसान सवाल है, सारे बना दोगे मुझे पता है, है ना सर। देख चेचक, चेचक किससे होता है सर, याद रखोगे चेचक होता है वायरस से। सर सबसे पहली बात कि चेचक किससे होता है सर, ये होता है वायरस से। कौन सा वायरस दोस्त याद रखोगे तो वैरियोला वायरस याद रखोगे सर, कौन सा, तो वैरियोला, वैरियोला वायरस, वैरियोला वायरस से होता है। और 1980 में सर क्या, तो याद रखोगे चेचक को सर क्या तो वैश्विक बीमारी का दर्जा प्राप्त हुआ। फिर वहां जन्म लेते हैं कौन, एडवर्ड जेनर। और एडवर्ड जेनर सर खोज देते हैं क्या, तो इसका टीका, इसका वैक्सीन, और यह विश्व का पहला ऐसा वैक्सीन था जिसे बनाया गया था, जिस वजह से एडवर्ड जेनर को फादर ऑफ वैक्सीनेशन के नाम से भी जानते हैं। लुई पाश्चर ने क्या किया था सर, आपको पता ही होगा, इन्होंने रैबीज का टीका खोजा और साथ ही साथ पॉस्चराइजेशन के बारे में भी किसने बताया, लुई पाश्चर ने बताया था, याद रखोगे। वॉक्समैन, वॉक्समैन ने क्या किया था सर, तो इन्हें फादर ऑफ एंटीबायोटिक कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं महाराज, तो महाराज याद रखोगे इन्हें फादर ऑफ एंटीबायोटिक कहते हैं, क्योंकि इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एंटीबायोटिक की खोज की थी और ऐसा एंटीबायोटिक जो बैक्टीरिया से बना हुआ था, द नेम स्ट्रेप्टोमाइसिन, याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ कि मानव मस्तिष्क में स्मरण शक्ति का केंद्र कहाँ पे है सर, देखो हमारे पास है ब्रेन, और ब्रेन में याद रखोगे सर क्या, ब्रेन में याद रखोगे सर क्या, तो कहाँ पर स्मरण शक्ति का केंद्र होता है, जरा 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 मुझे बताओ। हर हर महादेव सर, ओम पार्वते पते नमः, हर हर महादेव, हर हर महादेव। तो जरा मुझे बताओ मेरे दोस्त, जरा मुझे बताओ इस बात का जवाब करना कि क्या कह रहा है सर कि मानव मस्तिष्क में स्मरण शक्ति का केंद्र स्थित है। The centre of memory, the centre of memory power is located कहां बताओ सर? याद रखोगे सर क्या the centre of memory power in the human brain. मैं बात करूं सर कहां पे, द सेरेब्रम। सर देखो जो सेरिब्रम होता है, देखो क्या सर, ये वाला जो हिस्सा है देखो आपके ब्रेन का, ये वाला हिस्सा जो सबसे बड़ा हिस्सा है, ये क्या सर, इसे कहते हैं सेरेब्रम, जो आपको इंटेलिजेंट बनाता है, जो आपको याद रखोगे बुद्धिमत्ता बनाता है। सर जितना बड़ा सेरेब्रम होगा उतना इंटेलिजेंट होगे। जैसे मान लो कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं सर क्या, जो क्या सर, जो एक बार में चीजें देखते हैं उन्हें याद हो जाता है, और कुछ बच्चे क्या होते हैं, कहते हैं ए तरह के कहीं दिखले बनी हो, अरे भाई तो हमारे बाबू हवे, है ना। तो वो क्या होता है, तो उनका सेरेब्रम छोटा होता है, तो उनके अंदर इंटेलिजेंसी कम पाई जाती है, तो सेरेब्रम। जबकि जो मेडुला ऑब्लांगाटा है, ये हमारी बॉडी के अंदर सर क्या अनैच्छिक क्रियाएं जो होती हैं, जो अनवॉलेंट्री एक्शंस होते हैं, उन्हें कंट्रोल करने का कार्य करता है। और जो सेरिबेलम है ये क्या करता है दोस्तों, यह बैलेंसिंग का कार्य करता है। ये क्या करता है, ये मानव को सर क्या बैलेंस करता है। मतलब कोई व्यक्ति शराब पी लिया है सर, उसका सेरेबेलम काम नहीं करेगा। छोटा बच्चा है उसका सेरेबेलम काम नहीं करेगा, मतलब जो सेरेबेलम होता है वो बैलेंसिंग का कार्य करता है, याद रखोगे, है ना। बढ़िया, so the answer will be cerebrum, याद रखोगे। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कहता है, नेक्स्ट नेक्स्ट पे ध्यान देंगे कि मानव शरीर में किस ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड कहते हैं। आसान सवाल है, बना दोगे, आसान सवाल है, बना दोगे, है ना। बढ़िया बढ़िया सर, बताओ। आ जाओ, भरत है ना, ओ मनसू फिर फिर चालू हो गया, हाँ आशुआ फिर चालू हो गया, पढ़ाई कर, पढ़ाई कर, आशुआ है, पढ़ाई कर। देखो दोस्त क्या कह रहा है कि मानव शरीर के किस ग्रंथि को क्या कहते हैं, द मास्टर ग्लैंड कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्त, देखो जो मास्टर ग्लैंड है, मास्टर ग्लैंड कौन सी ग्रंथि कही जाती है, तो दोस्त याद रखोगे जो पिट्यूटरी है, पिट्यूटरी, पिट्यूटरी यानी देखो दोस्त जो पीयूष ग्रंथि है, कौन सी ग्रंथि है दोस्त, याद रखो जो पीयूष ग्रंथि है, इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं मास्टर ग्लैंड। क्यों भैया, मास्टर का काम क्या होता है, सबको कंट्रोल करना। जैसे असुआ भी कर रहा था बकलोली, मैं रोक रहा था उसको, कहें कि मैं क्या हूं, मैं उसका मास्टर हूं। तो याद रखो कि जो मास्टर ग्लैंड होती है ये क्या करती है सर, तो ये अन्य ग्रंथियों के कार्यवहन को, अन्य ग्रंथियों के सर फंक्शन को कंट्रोल करने का कार्य करती है। और पिट्यूटरी ग्रंथि से कुल कितने हार्मोन निकलते हैं, ग्यारह प्रकार के हार्मोन निकलते हैं, याद रखोगे। पिट्यूटरी के कंट्रोल में कौन सा वह ऐसा ग्लैंड है सर जो नहीं होता पिट्यूटरी के कंट्रोल में, तो पिट्यूटरी के कंट्रोल में कौन सा ग्लैंड नहीं होता, द पैराथायरॉयड. द पैराथायरॉयड जो ग्लैंड है ये पिट्यूटरी के कंट्रोल में नहीं होता, याद रखोगे। और थायराइड मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है, तो पिट्यूटरी सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है। सर अग्नाशय क्या है, तो अग्नाशय एक प्रकार की मिश्रित ग्रंथि है, एक प्रकार की मिक्स ग्लैंड है। और तिल्ली स्प्लिन याद रखोगे, इसे मानव शरीर के रक्त का भंडारण कहते हैं, याद रखोगे, है ना। बढ़िया बढ़िया।
नेक्स्ट आ जाओ। सर देखो निम्नलिखित में से किसका ऊष्मीय मान अधिकतम होगा? Sir which of the following has the maximum calorific value. देखो दोस्त निम्नलिखित में से किसका ऊष्मीय मान, कैलोरिफिक वैल्यू मतलब सर क्या, इसमें से देखो अगर कोई भी है, इसका अगर एक ग्राम अगर आप बर्न करते हो, इसमें से जिसको भी सर क्या एक ग्राम बर्न करोगे और एक ग्राम बर्न करने पर जितनी ऊर्जा निकली उसे कहते हैं क्या, कैलोरिफिक वैल्यू। तो इसमें से कौन सा वो पदार्थ है जिसको गर्म करने पर सर क्या, तो याद रखोगे सबसे ज्यादा ऊर्जा मिलेगी। जरा मुझे बताओ, बढ़िया है, शानदार है, बेहतर है। सर सर हम आज फास्टिंग में हैं, तो फास्टिंग में हो तो बेटा सिंदूर भी लगा लो, घूंघट भी पहन लो, कोई आएगा और तुम्हारा घूंघट उठा के तुम्हें क्या सर, तुम्हें पानी पिला के तुम्हारा व्रत तोड़ेगा, तो क्या ही बात है, फास्टिंग में कोई दिक्कत नहीं है, सिंदूर लगा लो, नथुनी पहन लो, टीका उका लगा के एकदम है ना कि उल्टी पाला झाड़ के घूंघटा उघार के, है ना, आ जाओ। सर क्या निम्नलिखित में से किसका ऊष्मीय मान सबसे अधिकतम है? मेरे दोस्त याद रखना कि निम्नलिखित में से किसका ऊष्मीय मान सबसे अधिकतम है। सर देखो जो वसा होता है, जो फैट है, फैट का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है, याद रखो सर क्या, जो फैट है, फैट का याद रखोगे दोस्त क्या, तो ऊष्मीय मान सबसे अधिक होगा, जो कि सर क्या, जो कि एक ग्राम, एक ग्राम वसा के जलाने पर कितनी ऊर्जा निकलती है? The 9.31 kilo calorie, the 9.31 kilo calorie ऊर्जा निकलती है अगर आप क्या सर एक ग्राम वसा को जलाते हो, और इसकी कैलोरिफिक वैल्यू ज्यादा है। और याद रखोगे कि मानव को सबसे ज्यादा ऊर्जा, याद रखोगे दोस्त सर क्या, कि मानव को सबसे ज्यादा ऊर्जा किस रूप में मिलती है? तो याद रखोगे दोस्त कार्बोहाइड्रेट के रूप में मानव को सबसे ज्यादा ऊर्जा मिलती है। और विटामिन क्या करता है, रोगों से लड़ने में मदद करता है, और प्रोटीन याद रखोगे हमें कुपोषण से बचाता है, इस बात को याद रखोगे, है ना। बढ़िया बढ़िया, वेरी गुड। नेक्स्ट आ जाओ। नेक्स्ट आ जाओ कि निम्नलिखित में से किससे क्लोरोफिल नहीं होता है? बताओ सर कि निम्नलिखित में से किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है? सर देखो आपके फोलिएज कोई मतलब ही नहीं है सर, कवक, काई, शैवाल, बताओ सर कि किसमें क्लोरोफिल नहीं होगा? जरा मुझे बताओ सर, जरा मुझे बताओ। बढ़िया बढ़िया, वेरी गुड। आ जाओ आ जाओ। सर निम्नलिखित में से किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है? आ, सर क्या आपके सर क्लोरोफिल किसमें नहीं होगा बताइए सर? क्लोरोप्लास्ट में नहीं होगा, काई में नहीं होगा, कवक में नहीं होगा या शैवाल में नहीं होगा? सर बड़ा सिंपल सा जवाब है कि सर किसमें, कवक। देखो जो कवक है, कवक, कवक क्या होता है, ये अपना भोजन खुद नहीं बनाता। Every one of you are most aware about it कि सर देखो जो कवक होता है, कवक क्या करता है सर, कवक अपना भोजन नहीं बनाता। याद रखोगे दोस्त ये क्या नहीं करता, तो देखो जो कवक है, कवक अपना भोजन नहीं बनाता, याद रखोगे ये अपने भोजन के लिए दूसरे पर डिपेंडेंट होता है, दूसरे पर आश्रित होता है, और जब दूसरे पे आश्रित है तो क्लोरोफिल इसके में नहीं है, तभी तो ये आश्रित है। वहीं पर काई, काई और शैवाल दोनों एक ही हैं, और आपको पता है कि ये किसके अंदर आएंगे, ये क्रिप्टोगैमी के अंदर आएंगे।
और क्रिप्टोगैमी के अंदर किसमें आएंगे दोस्त? तो क्रिप्टोगैमी में ये आएंगे द थैलोफाइटा के अंदर। क्रिप्टोगैमी के अंदर किसमें आएंगे सर? थैलोफाइटा के अंदर आएंगे, जो आपके शैवाल हैं। और याद रखोगे कि शैवाल और कवक एक साथ रहेंगे तो लाइकेन का निर्माण कर लेंगे। किसका निर्माण करेंगे? लाइकेन का निर्माण करेंगे। सर को जो क्रिप्टोगैमी उन प्लांट्स को कहते हैं जिनमें पुष्प नहीं लगता, जिनमें पुष्प नहीं लगता उन्हें क्रिप्टोगैमी कहते हैं, जिसमें थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा ये अलग अलग होता है। So the answer will be fungus, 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 याद रखोगे। प्रकाश संश्लेषण किस रंग के प्रकाश में सबसे अच्छी गति से होगा? अच्छा सवाल है दोस्त कि देखो जो फोटोसिंथेसिस है या पीले में, लाल में, उज्जर में या अंधेरे में, किसमें सर क्या जो फोटोसिंथेसिस है वो सबसे तेज गति से होगा, जरा मुझे बताओ। Ramratan C good evening sir ji, Abhijeet ji good evening, good evening मेरे दोस्त। थैलोफाइटा बढ़िया बढ़िया है, शानदार है, बेहतर है, बेहतरीन है, धुआं है, गदर है, एकदम गजब है, गजब है मेरे दोस्त, बहुत बढ़िया, बेहतरीन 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 बेहतरीन। देखो दोस्त क्या कहता है सर, समझने की कोशिश करना कि क्या कह रहा है सवाल कि प्रकाश संश्लेषण किस रंग में तीव्रतम गति से होता है। देखो आप सभी जानते हो, देखो मैंने आपको, देखो समझना समझना समझना, देखो नहीं ना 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 कर ना कर दोस्त, ना कर ना कर ना कर सी, ना कर ना कर ना कर ना ना, समझो समझो कि प्रकाश संश्लेषण किस रंग के प्रकाश में सबसे अच्छे से होगा सर? ये व्हाइट में होगा, व्हाइट में। अब समझना मेरी बात को, एक पल के लिए थांबा हो जाओ और सर क्या मेरी बात को समझने की कोशिश करना, इस बात को आप सारे याद रखना कि सारे के सारे मेरी बात को सर क्या समझने की कोशिश करना, ठीक है, समझना। व्हाइट कलर, व्हाइट कलर में मैं क्यों बता रहा हूं सर, याद रखो कि व्हाइट कलर क्यों बता रहा हूं, समझना, क्योंकि व्हाइट कलर क्या होगा सर, कॉम्पोजिशन है। क्या है सर ये ये कॉम्पोजिशन है किसका? तो ये कॉम्पोजिशन है किसका सर, सात रंगों का। किसका कॉम्पोजिशन है ये? सात रंगों का कॉम्पोजिशन है। और मैंने आपको फोटोसिंथेसिस हमेशा बताया है कि सर याद रखोगे यह रेड और ब्लू, रेड और ब्लू के मिश्रण में, रेड और ब्लू के मिश्रण में, नीले और लाल के मिश्रण में, नीले और लाल के मिश्रण में, एकदम समझना कहां से कॉन्सेप्ट निकाल रहा हूं, एकदम सुनना मेरे को। ब्लू, ब्लू कहूं या क्या कहूं, ब्लू कहूं या वायलेट कहूं, लगभग बात एक है। ब्लू कहूं या वायलेट कहूं, लगभग बात एक है। रेड कहूं या रेड कहूं, बात एक है। तो रेड कहूं या रेड कहूं, बात एक है। ब्लू कहूं या वायलेट कहूं, बात एक है। और रेड से वायलेट के बीच में सारे रंग होते हैं और वो सारे रंग मिलकर क्या बनाते हैं, श्वेत रंग बनाते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण जब श्वेत ऑप्शन में हो, श्वेत के साथ जाओगे, जब लाल ऑप्शन में हो और श्वेत ना हो तब लाल के साथ जाओगे, याद रखोगे। और प्रकाश संश्लेषण सबसे कम किसमें होगा, तो सबसे कम होगा हरा प्रकाश में।
हरा प्रकाश में होगा, याद रखोगे। किसमें होगा? तो ग्रीन कलर में होगा, क्योंकि याद रखोगे कि कोई भी वस्तु ग्रीन तभी दिख रही है जब वो ग्रीन को रिफ्लेक्ट कर दे रही है। तो जब पत्तियों पर ग्रीन रंग, ग्रीन रंग पड़ेगा तो वह उन्हें रिफ्लेक्ट करेगा, तभी वो ग्रीन रंग का दिखेगा। तो याद रखोगे श्वेत आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, याद रखोगे, है ना। बढ़िया बढ़िया, नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट आ जाओ कि कॉकरोच के शरीर में चलने के लिए कितनी टांगे होती हैं। कॉकरोच के शरीर में चलने के लिए कितनी टांगे होती हैं, जरा मुझे बताओ कि देखो जो कॉकरोच है, कॉकरोच को चलने के लिए शरीर में कितनी टांगे होती है। बताइए सर कितनी टांगे होती हैं, बताइए मेरे दोस्त कि कॉकरोच को चलने के लिए शरीर में कितनी टांगे होती हैं। बढ़िया अनु, प्रमोद, बढ़िया, आंसर करो, आंसर करो, बढ़िया। चलो सिंपल है, बहुत आसान है सर। देखो जो कॉकरोच को शरीर में चलने के लिए कितनी टांगे होती हैं सर? तीन जोड़ा। सर याद रखो कितना जोड़ा सर? तीन जोड़ी टांगे होती हैं, और तीन जोड़ी टांगे होने की वजह से ये किसमें आते हैं? ये आते हैं इंसेक्ट में। याद रखो किसमें आएंगे सर? ये आएंगे insect, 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 insect. Sir देखो जो कीट वर्ग है, जो इंसेक्ट है, जो कीट वर्ग है, और कीट वर्ग की खास बात क्या होती है कि उनके अंदर तीन जोड़ी टांगे पाई जाती हैं। They have three pair of legs, याद रखोगे, ठीक है। और इंसेक्ट किसके अंदर आएंगे? जो इंसेक्ट है, इंसेक्ट किसके अंदर आता है दोस्तों याद रखोगे, जो इंसेक्ट है ये ऑर्थोपोडा के अंदर आएगा। मेरे दोस्त याद रखना जो इंसेक्ट है, इंसेक्ट किसके अंदर आएगा? तो देखो जो इंसेक्ट होते हैं वो ऑर्थोपोडा के अंदर आते हैं, और ऑर्थोपोडा सर सबसे बड़ा संघ है, it is the biggest phylum है, याद रखोगे क्या है sir, it is the biggest phylum है। नेक्स्ट आ जाओ कि शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति किसके माध्यम से होती है। एक आसान सवाल है, बनाने की पूरी पूरी कोशिश करना कि शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति, आपूर्ति, सप्लाई कौन कर रहा है मेरे दोस्त, कि मानव के शरीर के अंदर सर क्या ऑक्सीजन की आपूर्ति किसके माध्यम से होगी। बढ़िया है, शानदार है, बेहतर है, धुआं है, जबरदस्त है, बढ़िया है, बढ़िया है, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। सुधांशु, अंकिता, राजेश, स्वागत है राजेश आपका, बड़े कमाते हो क्लास में तुम वैसे। रेयांश, आरबीसी सर मेरा चलान कट गया, पढ़ाई करो, पढ़ाई, बकवास नहीं, पढ़ाई करो। देखो मेरे सरकार क्या होगा कि शरीर में रखी, शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति किसके माध्यम से होती है, तो मेरी सरकार याद रखना सर किसके माध्यम से, आरबीसी। आरबीसी के अंदर मौजूद है सर कौन, तो आरबीसी के अंदर मौजूद है हीमोग्लोबिन। देखो जो आरबीसी जिसे कहते हैं एरिथ्रोसाइट, आरबीसी जिसकी खोज स्वेटरडम और मेलफिंगी ने की, आरबीसी जिसका जीवन काल 90 से 120 दिन, आरबीसी जिसकी संख्या 50 से 55 लाख, आरबीसी जिसकी साइज 9 माइक्रोन, अरे आरबीसी जो कहां पे, जो हमारे बोन मैरो में बन रहा है, अरे आरबीसी जो स्टोर प्लीहा में हो रहा है, ये वही आरबीसी है और उस आरबीसी में पाया गया हीमोग्लोबिन। देखो जब हीमोग्लोबिन पाया गया, ये हीमोग्लोबिन किससे मिला सर, ये हीमोग्लोबिन मिल गया ऑक्सीजन से, और बना दिया ऑक्सी हीमोग्लोबिन, और ये ऑक्सी हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को लेकर सर क्या कैरी कर रहा है। लेकिन अगर ब्लड में CO2 होगा तो उस CO2 को भी हीमोग्लोबिन कैरी कर लेगा, याद रखोगे। ब्लड में अगर कार्बन मोनोऑक्साइड है तो उस कार्बन मोनोऑक्साइड को भी कैरी कर लेगा हीमोग्लोबिन, याद रखोगे इस बात को। तो सर क्या ई है बैल, इसको समझ में नहीं आता कि ऑक्सीजन है कि क्या है सर, कि कार्बन डाइऑक्साइड है कि आपका क्या है कार्बन मोनोऑक्साइड है, इस सबको लेकर चलेगा। चलो तुम तुम्हारी नानी घर घुमा लाए और पूरी बॉडी में लेकर घूम जाएगा, याद रखोगे। That is the haemoglobin. Haemoglobin हमारी बॉडी में 12 से 16 प्रतिशत होता है, लगभग 700 ग्राम, लगभग 700 से 800 ग्राम के बीच होता है, याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट आ जाओ, 700 से 800, 700 से 800। कि हृदय और फेफड़ों की आवाज सुनने के लिए डॉक्टर किस यंत्र का उपयोग करते हैं? मेरे सरकार जरा मुझे बताना कि सर देखो जो हृदय है, जो दिल है, दिल और फेफड़े की आवाज सुनने के लिए डॉक्टर किसका प्रयोग करते हैं? तो सर स्टीरियोस्कोप, स्पेक्ट्रोस्कोप, स्टेथोस्कोप या स्ट्रोबोस्कोप, बताओ। बढ़िया बढ़िया <clears throat> बढ़िया, <clears throat> बेहतर है, शानदार है, धुआंधार है, जबरदस्त है, जबरदस्त है, शानदार है, शानदार है। देखो दोस्त सर सिंपल सा सवाल है कि हृदय और फेफड़ों की आवाज सुनने के लिए डॉक्टर किस यंत्र का उपयोग करते हैं? याद रखोगे the stethoscope. Stethoscope जो होता है सर डॉक्टरों का हेडफोन, सिंपल सी बात सर, डॉक्टरों का हेडफोन है स्टेथोस्कोप। और ये किस पर कार्य करता है याद रखोगे दोस्त, तो यह ध्वनि के परावर्तन पे। याद रखोगे दोस्त किस पर कार्य करता है, तो दोस्त याद रखोगे यह ध्वनि के परावर्तन पे कार्य करता है। It works on the reflection of sound. किस पे कार्य करता है दोस्त, तो देखो जो स्टेथोस्कोप है ये रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड पे कार्य करता है। और ये क्या सर, ये हृदय और फेफड़ों की आवाज सुनने के लिए डॉक्टर इसका प्रयोग करते हैं, याद रखोगे। नेक्स्ट, यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां क्या हो जाएं, समाप्त हो जाएं, तो वायुमंडल में किस गैस की कमी हो जाएगी? ये सर बहुत आसान सवाल है, बना देना सारे। बहुत आसान सवाल है कि सर देखो पेड़ पौधे से सर देखो जो पौधे होते हैं किस गैस की फॉर्मेशन करते हैं सर, किसकी करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड की करते हैं, ऑक्सीजन करते हैं, वाटर वेपर करते हैं, नाइट्रोजन करते हैं। आप सभी को बताओगे कि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां, पेड़ पौधे यदि समाप्त हो जाएं तो वायुमंडल में किस गैस की कमी हो जाएगी? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन वही गैस है सर क्या जो ज्वलनशील गैस होती है, जिसे लाइफ सेविंग गैस कहते हैं, याद रखोगे। इसे क्या कहते हैं सरकार, तो अलबेली सरकार, याद रखोगे। इसे लाइफ सेविंग गैस कहते हैं, इसको जीवन रक्षक गैस कहते हैं, याद रखो। क्या कहते हैं? लाइफ सेविंग गैस कहते हैं। देखो जो ऑक्सीजन है, और सर याद रखोगे जो ऑक्सीजन है ये क्या है दोस्त, तो इसकी खोज सर प्रिस्टले ने की थी, जबकि इसका नामकरण एंटोनी लैवोजियर द्वारा किया गया था, याद रखोगे। सर रासायनिक दृष्टि से एंजाइम क्या है बताओ sir, enzymes are what? Simple सवाल है सर कि रासायनिक दृष्टि से एंजाइम क्या है, तो जरा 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 मुझे बताओ सर कि रासायनिक दृष्टि से एंजाइम क्या है, जरा मुझे इसका आंसर कर दो कि सर क्या रासायनिक दृष्टि से what is an enzyme from a chemical point of view. तो जरा मुझे बताओ कि एंजाइम रासायनिक दृष्टि से क्या होते हैं, जरा मुझे बताओ। बढ़िया, बढ़िया। देखो दोस्त, सर देखो अगर मैं बात करूं कि रासायनिक दृष्टि से एंजाइम क्या है, तो आप सभी को पता है कि देखो जो एंजाइम होता है, एंजाइम किसमें टूटता है सर, तो एंजाइम टूटता है किसमें, तो ये टूटता है प्रोटीन में। एंजाइम किसमें टूटता है, तो आप सारे के सारे जानते हो कि ये प्रोटीन में टूटता है। सर प्रोटीन किसमें टूटता है, तो प्रोटीन आपका एमिनो एसिड में टूटता है। एमिनो एसिड किसमें, अमोनिया में, अमोनिया यूरिक एसिड में, यूरिक एसिड यूरिया में, और सर क्या यूरिन के रूप में शरीर से बाहर हो जाएगा। और एंजाइम क्या होते हैं आपको यह भी पता है कि एंजाइम होते हैं कैटालिस्ट। एंजाइम क्या होते हैं, कैटालिस्ट, जो किसका कार्य करते हैं, जो याद रखोगे जो एंजाइम होते हैं किसका कार्य करते हैं, तो जो पाचन का कार्य करते हैं, याद रखोगे। तो enzyme is what, enzyme is a kind of protein. Protein, protein की खोज मूलर ने की, तो प्रोटीन का नामकरण बर्जीलियस ने किया। प्रोटीन का स्ट्रक्चर किसने बताया, तो प्रोटीन का स्ट्रक्चर याद रखोगे सर किसने बताया, पाउलिंग ने। पाउलिंग ने प्रोटीन का स्ट्रक्चर बताया। और अगर प्रोटीन के बारे में बात की जाए तो एक ग्राम प्रोटीन में चार किलो कैलोरी ऊर्जा होती है। प्रोटीन के बारे में बात की जाए सर तो यह, यह आपके सोयाबीन से और मशरूम से सबसे ज्यादा मिलता है। अगर प्रोटीन से बात की जाए तो प्रोटीन की कमी से क्वाशियरकर और मरस्मस नामक दो बीमारियां होती हैं, याद रखोगे। So the answer will be protein, protein, protein. हमेशा हमेशा इस बात का ध्यान रखोगे हमेशा। निम्नलिखित में से कौन सी उत्कृष्ट गैस नहीं है सर? उत्कृष्ट गैस यानी सर पूछ रहा है नोबल गैस, नोबल कह लिया, इनर्ट कह लिया, कुछ भी कह लिया, इसमें से वह कौन सी ऐसी गैस है जो क्या है सर, जो इनर्ट नहीं है। और ये सवाल एक आसान सवाल बनता है आप सभी के लिए, जिसे आप सर क्या देखते ही बना दोगे, है ना। बहुत बढ़िया। और सर क्या सारे मिलकर एक क्वेश्चन को लाइक कर दो फटाफट फटाफट सर, सारे लाइक करते रहोगे। और भाई बहुत ही बढ़िया, बेहतर बेहतर, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड सर। सारे मिलकर सेशन को लाइक मारो, कल भी लाइक नहीं मारे, सुबह भी लाइक नहीं मारे, मतलब क्या ही है, यही मोहब्बत है मेरे से, इतनी मोहब्बत है, बताओ। बढ़िया। देखो दोस्त याद रखोगे निम्नलिखित में से कौन सी उत्कृष्ट गैस नहीं है सर? सिंपल सी बात है, ब्रोमीन। ब्रोमीन क्या है सर? याद रखोगे it is a non metal. It is what sir? It is a non metal. और ये कैसा नॉन मेटल है? तो याद रखोगे ये नॉन मेटल ऐसा है सर, याद रखोगे जो रूम टेम्परेचर पर लिक्विड फॉर्म में पाया जाएगा। ब्रोमीन याद रखोगे एक ऐसा नॉन मेटल है जो रूम टेम्परेचर पर, जो कमरे के ताप पर क्या होगा, तो याद रखोगे जो कमरे के ताप पर लिक्विड अवस्था में पाया जाएगा, यह एक ऐसा नॉन मेटल है। रेडॉन क्या है सर? याद रखोगे ये सबसे भारी अक्रिय गैस है, ये सबसे भारी अक्रिय गैस है और यह हमारे वातावरण में नहीं पाई जाती और यह एक प्रकार की रेडियो एक्टिव भी है। ये क्या है दोस्त? तो यह एक प्रकार की रेडियो एक्टिव भी है और रेडियो एक्टिविटी के बारे में सारे के सारे सब कुछ जानते हो। आर्गन क्या है सर? तो आर्गन सबसे ज्यादा पाई जाती है। और नियॉन क्या है सर? तो नियॉन फ्लोरास्केंट है, याद रखोगे। निम्नलिखित में से कौन सी धातु नॉन मेटालिक है? बताओ सर, नॉन मेटालिक कौन सी है बताओ सर। तो देखो आप सभी जानते हो, आप सभी जानते हो कि science teacher Vinita Kumari madam Fevicol का जोड़ है, नहीं छूटेगा जनाब। या सुनो, या सुनो, तुम ब्याह कर लो, सुनो तुम ब्याह कर लो मेरे से, <clears throat> फिर कोई नहीं कहेगा तुमको जानू। कि सुनो तुम ब्याह कर लो मेरे से, फिर कोई नहीं कहेगा जानू। सर क्या the scandium, titanium, vanadium, chromium, magnesium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, ये क्या है? This is the D block element. और डी ब्लॉक एलिमेंट में सर क्या ये सर क्या तीसरा पीरियड भी है। सर निम्नलिखित में से कौन सा धातु नॉन मेटालिक है? That is the aluminium. देखो जो अल्मोनियम है वो नॉन मेटालिक है, तो अल्मोनियम क्या होगा? अल्मोनियम याद रखोगे ये क्या है, ये नॉन मेटल है। नॉन मेटल है सर क्यों? क्योंकि ये आता है तेरहवां पीरियड। सर क्या द बैगन, सर क्या क्या होगा सर? याद रखोगे कि बैगन आलू गाजर इन थैला, द बैगन आलू गाजर इन थैला। सर पांच पे आ गया, तेरह पे आ गया सर, इकतीस पे आ गया। सर क्या हो जाएगा सर? इकतीस और फिर अट्ठारह जोड़ दो कितना आ जाएगा सर? तो उनचास पे आ गया, और उनचास में अगर बत्तीस जोड़ देंगे सर तो कितना आ जाएगा सर? ये इक्यासी पे आ गया। ये इनके एटॉमिक नंबर हो गए, और ये इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस उनतीस तीस पे आ जाएगा। So the answer will be aluminium, aluminium, aluminium. याद रखोगे, बढ़िया है, बेहतरीन है, बेहतरीन है, बेहतरीन है। सर जल की स्थायी कठोरता निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण होती है? सर देखो जो जल है, कठोर जल, भारी जल कैसे बनता है, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ कि जल की स्थायी कठोरता निम्नलिखित में से किसके प्रेजेंस से होगी, जरा मुझे बताओ। बहुत बढ़िया, शानदार है, धुआंधार है, अल्मोनियम, अल्मोनियम बेहतर है, बढ़िया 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 बढ़िया, बेहतरीन बेहतरीन, शानदार, है ना, <clears throat> बढ़िया। देखो आप सभी जानते हो सर, देखो जल की स्थायी कठोरता, सर कठोर जल क्या होता है? That is the deuterium oxide, that is sir what, that is the D two O, deuterium oxide होता है, डी टू ओ होता है। और देखो कठोर जल कैसे बनता है, तो आप सभी को मैंने आज दोपहर वाली क्लास में ही बताया है कि कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट और क्लोराइड, याद रखोगे कि कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट और क्लोराइड ये क्या बनाते हैं, ये हमेशा कठोर जल को बनाएंगे, इस बात को आप याद रखोगे। सर कठोर जल की पहचान कैसे करते हो, तो कठोर जल याद रखोगे कि साबुन में झाग नहीं देता है, और कठोर जल में सर क्या सोडियम मिला देने पर वो अपने कठोर जल के गुण को खो देगा। और याद रखोगे कठोर जल पांच, पांच हजार अगर आपके हल्के जल है तो पांच हजार हल्के जलों पर एक जल क्या सर कठोरता का लेकर आएगा, याद रखोगे। सूची एक को सूची दो से मिलान करो। सर सूची एक को सर यहाँ पे लिस्ट वन है, यहाँ पे लिस्ट टू है, इन दोनों को मिलान करो। बताओ सर कि सोडियम बाइकार्बोनेट क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट क्या है, सर पोटास क्या है, और सर क्या कैल्शियम हाइपोक्लोराइड क्या है, बताओ सर। बढ़िया, बढ़िया सर, बताओ सर कि कैल्शियम हाइपोक्लोराइड क्या है, बताओ सर। सर सोडियम बाइकार्बोनेट क्या है सर, सर कैल्शियम कार्बोनेट क्या है सर, या पोटास क्या है सर, बताओ। बढ़िया बढ़िया बढ़िया। और देखो आपके लिए बीपीएससी क्लास फ्री करा दी है मैंने, बीपीएससी की फ्री क्लास करा दी है, याद रखोगे आठ बजे रात को आपकी बीपीएससी क्लास हो रही है, पर आज आप में से कोई नहीं था उस क्लास में, आज आप में से कोई भी उस बीपीएससी क्लास में नहीं था, रचिता थी बस। और याद रखोगे ये क्लास आपकी कहाँ चल रही है, तो मैंने आपको कई बार बताया सर, सुपर कोचिंग बीपीएससी पे, super coaching BPSC by Testbook, super coaching BPSC by Testbook पर सर बीपीएससी की फ्री क्लासेस चल रही है Science की, जहां पे थ्योरी पढ़ा रहा हूं, ये सब जो है ना ये सब पढ़ा रहा हूं वहां पे, पर कुछ भी नहीं कह सकते sir. Sodium bicarbonate baking soda है सर, द Na2CO3 याद रखोगे सर। क्या बेकिंग सोडा क्या होता है सर? खाने वाला सोडा होता है, इसे कहते हैं द Na2CO3, याद रखोगे, है ना? नहीं sir, the NaHCO3, the NaHCO3, the NaHCO3। Sir देखो जो कैल्शियम कार्बोनेट है ये क्या है सर? ये चौक है जिसे कहते हैं द CaCO3, जिसे हम कहते हैं CaCO3। Sir potash क्या होगा सर? पोटास हो जाएगा फिटकरी sir. K2SO4 Al2SO4 का whole thrice 24H2O। और जो कैल्शियम हाइपोक्लोरेट है वो है bleaching powder, the CaOCl2, the CaOCl2। और सर क्या मिलाना है सर? पहले का दूसरा, दूसरे का तीसरा, तीसरे का चौथा और चौथे का पहला, यानी the option number B is the correct answer याद रखोगे। द ऑप्शन नंबर सर क्या करेक्ट आंसर? हाँ हाँ बिल्कुल, तुम भी थे, तुम भी थे, तुम भी थे, बिल्कुल तुम भी थे, हाँ जी बेटा बिल्कुल थे, है ना, तुम भी थे महाकाल। निम्नलिखित अक्रिय गैसों में से कौन सी वायु में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? सर देखो ये सारी बात सर हमने कई बार कर रखी है, तो ये सवाल का सर कोई स्टैंडर्ड नहीं बनता है मेरे बच्चों के आगे, मेरे बच्चों के आगे ये सवाल का सर कोई भी स्टैंडर्ड नहीं बनता है। हाँ दूसरों के लिए टफ होगा, पर मेरे बच्चे सर क्या इसको ऐसे बना देंगे, है ना? बताओ। बढ़िया बढ़िया, बताओ दोस्त सर क्या कह रहा है बताना सर कि निम्नलिखित में से कौन सी वायु में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, बताओ सर। बानो बानो विनोद, हम देखे तुमको कि जब तुम नहीं थे, तुम नहीं थे बे, लाइव थी वो super coaching BPSC by Testbook पर आठ बजे रात को। निम्नलिखित में से कौन सी वायु में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है? Helium, neon, krypton, argon, that is the argon. Argon क्या है सर? सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाती है सर। हीलियम क्या है सर? सभी जानते हो ये सबसे हल्की है, सबसे हल्की है। रैमजे ने इसकी खोज की थी। Neon the fluorescent, the fluorescent. और क्रिप्टन क्या है? The secret gas, the secret gas, याद रखोगे। जल में, जल को जल का वाष्प में परिवर्तित होना क्या है सर? बताओ सर कि जल का वाष्प में परिवर्तित होना क्या है? एक the conversion of the water into a vapour. देखो जब भी जल का सर कहां पे, तो जल का वाष्प में परिवर्तित होना, जो वाटर है वाटर का वेपर में चेंज हो जाना क्या है सर, जरा मुझे बताओ। यह एक रासायनिक चेंज है, यह एक सर क्या नेचुरल चेंज है, या एक भौतिक चेंज है, या यह एक जैव रासायनिक परिवर्तन है? सर ये भी आपके लिए आसान है, है ना? आ जाओ आ जाओ, झमाझम आंसर करने जाते तो यहाँ वही झमाझम होने वाला है, याद रखोगे कि जल का वाष्प में परिवर्तन होना एक क्या है सर, यह है एक प्रकार का केमिकल, सॉरी यह क्या है सर, तो यह है आपका एक प्रकार का सर भौतिक परिवर्तन, केमिकल नहीं, यह आपका एक प्रकार का भौतिक परिवर्तन है। सर देखो भौतिक परिवर्तन क्या होता है दोस्त, याद रखोगे, एक ऐसा परिवर्तन जिसमें वस्तु को उसकी प्रारंभिक अवस्था में ला सको। जैसे मैं यहां खड़ा हूं और सर क्या मैं कोई रिएक्शन करके यहां जाता हूं, सर क्या मैं वापस उसी अवस्था में आ जाऊं, मतलब किसी भी वस्तु को उसकी प्रारंभिक अवस्था में प्राप्त कर लिया जाए। मतलब जल को वाष्प बना लिया गर्म करके, वाष्प को कंडेंसेट ठंडा करके जल बना लिया, ये क्या है सर, ये है फिजिकल चेंज। और जब भी किसी वस्तु को सर क्या वापस उसकी पुनः अवस्था में नहीं ला सकते, जैसे मान लो सर क्या मैंने किसी कागज को जलाया, मैंने सब्जी काट दी, सब्जी पका दी, सर क्या मैंने कागज जला दिया, तो क्या उस जले हुए कागज से दोबारा कागज बना लूंगा? नहीं बना पाऊंगा। तो वो क्या है, वो है केमिकल चेंज। सर मैं बाजार से मुर्गा लेके आया, मैंने मुर्गा काट के बढ़िया से बना दिया, फिर मुझे उस मुर्गा पे दया आ गया, तो क्या फिर मैं उस मुर्गा को जिंदा कर दूंगा? नहीं दोस्त, पॉसिबल ही नहीं है, है ना। आ जाओ सर, जब पानी उबलता है तो इसका ताप क्या होगा? When water boils its temperature, बताओ सर इसका टेम्परेचर क्या होगा? बढ़ने लगता है, घटने लगता है, एक समान स्थिर रहता है, या बढ़ता घटता है? बताओ सर। बढ़िया बढ़िया हाँ बढ़िया, शानदार शानदार है, बेहतर है, बेहतरीन है, अरे झकास है रे, एकदम झकास है, है ना, बढ़िया। आ जाओ दोस्त कि जब पानी उबलता है तो इसका तापमान क्या सर एक समान रहने लगता है, remains the same, it will remains the same, ये कांस्टेंट रहेगा। और जब ये कांस्टेंट रहेगा ना महाराज, महाराज जब ये कांस्टेंट रहेगा किसके द्वारा महाराज, थर्मोस्टेट, द थर्मोस्टेट, ताप स्थायी, जो जो सर जो टेम्परेचर को एक रेंज में बनाए रखेगा, याद रखोगे एक समान स्थिर रहता है। और इसके बाद जब पानी उबलता है तो ये गैस में चला जाएगा, जहां पे वाष्पन की गुप्त ऊष्मा आ जाएगी, याद रखोगे। So the answer will be option number C, बिल्कुल सही हो जाएगा। देखो ना महाराज अगला क्या कह रहा है कि आकाश का रंग नीला होने का कारण है, ये बना दोगे, बना दोगे मुझे पता है, लेकिन अगर यहीं पर सवाल पूछ लेता ना कि सूर्य का सूर्योदय से पहले और सूर्योदय के बाद तक, सूर्य अस्त के बाद तक दिखना, तो तुम सबको ना माता आ जाती है। लेकिन तुम लोग के दिमाग में क्या होता है, गोबर घोरा जाता है कि तुम वहां पे सर क्या जाके गोबर कर देते हो उस सवाल में। याद रखना कि सूर्योदय के पहले और सूर्योदय के बाद तक दिखना, दैट इज द अपवर्तन, और सूर्योदय के समय लाल, सूर्यास्त के समय लाल, दैट इज द सर क्या लालम दी लाल स्कैटरिंग प्रकीर्णन। और ये किसका प्रकीर्णन होता है, तो इसे कहते हैं भैया जी मीका प्रकीर्णन। किसका प्रकीर्णन सर? मीका, सॉरी इसे कहते हैं सर क्या, तो याद रखोगे इसे कहते हैं रैले का प्रकीर्णन, रैले का प्रकीर्णन कहते हैं, याद रखोगे। जहां पे आकाश का रंग नीला, जहां पे बादलों का सॉरी जहां पे समुद्र का रंग नीला, जहां पे सर क्या तो सूर्य का रंग लाल, ये सारी घटना रैले स्कैटरिंग की है। और बादलों का सफेद वो क्या है दोस्त, वो है मी की स्कैटरिंग, याद रखोगे, है ना। बढ़िया बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। नेक्स्ट आओ देखो नेक्स्ट क्या कहता है सर, जब कोई वस्तु वृत्तीय मार्ग पर एक समान चाल से गति करती है, सर देखो जब कोई वस्तु, जब कोई वस्तु वृत्तीय मार्ग पर एक समान चाल से गति करती है तो क्या होता है, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ कि सर जब कोई, जब भी कोई वस्तु सर क्या एक वृत्तीय गति पर सर क्या कर रही है, एक समान चाल से गति कर रही है, तो बताओ सर क्या होगा। बढ़िया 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 बढ़िया, उसका वेग एक समान होता है, उसका त्वरण एक समान होता है, उसका वेग परिवर्तनीय होता है या उसकी चाल परिवर्तनीय होती है। आज के पेड बैच में इसको मैंने पढ़ाया है, आज के पेड बैच में सर क्या मैंने उसको पूरा कॉन्सेप्ट से क्लियर किया है, याद रखोगे। बढ़िया सर, बढ़िया सर, क्या याद रखोगे। प्रमोद, मैं तुम्हारा दिल निकाल के ना एक ऐसी जगह पे लगाऊंगा ना दोस्त कि बता रहा हूं कि तुम्हें सुबह सुबह अपने दिल की ही याद आएगी। उसका वेग सर क्या होता है, परिवर्तनीय होता है, याद रखोगे। बकवास करने आ जाते हैं यार ये लोग। सितंबर के महीने में सर देखो, सितंबर के महीने में याद रखो सर, क्या महीना किसका, सितंबर का सर, तो जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई सितंबर, सितंबर कितने दिनों का होता है सभी जानते हो सर। 100 वाट के, 100 वाट के एक बल्ब को 10 घंटे प्रतिदिन जलाया गया, उस माह में विद्युत ऊर्जा किलोवाट में कितना खर्चा हुआ सर। देखो सर याद रखोगे किलोवाट, किलोवाट क्या होता है दोस्त, याद रखोगे the kilowatt hour, the kilowatt hour क्या होता है दोस्त। देखो जो किलोवाट आवर होता है ये यूनिट का मात्रक है, किसका मात्रक है सर, ये यूनिट का। कैसा यूनिट सर याद रखोगे, जिसमें आप बिजली की रीडिंग करते हो, रीडिंग करते हो। किलोवाट कितनी ऊर्जा का खपत घंटे में हुआ है सर, उसे कहते हैं किलोवाट आवर। तो 100 वाट के बल्ब हैं सर, 100 वाट का कितना है सर, एगो है, उसको 10 घंटा जलाया गया है सर सितंबर के महीना में, तो 30 दिन में तो बटे हजार कर दोगे सर, क्या हजार कर दोगे तो कितना आंसर आ जाएगा, द 30 किलोवाट। याद रखो कितना हो 30 यूनिट बिजली खर्चा हुई है, इस बात को आप सारे याद रखोगे हमेशा हमेशा हमेशा। नेक्स्ट आ जाओ कि ऊष्मा संचरण की वह विधि जिसमें माध्यम के कण गति नहीं करते, यह सवाल यहां बन रहा है, यहां यह सवाल बन रहा है। तो जरा मुझे बताओ मेरी सरकार कि ऊष्मा संचरण की वह विधि जिसमें माध्यम के कण गति नहीं करते वह कौन सी है, जरा मुझे बताओ। बढ़िया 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 बढ़िया, बताओ।
बताओ सर। बी प्रमोद ए, बढ़िया दोस्त, बढ़िया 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 प्रमोद, बहुत ही शानदार। केजीएफ बढ़िया, अमित कुमार बढ़िया, एसपी साहब केजीएफ बढ़िया बढ़िया, रचिता बढ़िया, जेबा तसब्बुम बढ़िया, अंशु बढ़िया बढ़िया। बाकी सब सर क्या जो बी करने वालों, तुम महाबकलोल हो। तुम क्या हो सर, तुम बलेल बलेल स्क्वायर हो तुम, याद रखोगे सर। माध्यम के कण गति नहीं करते, कणों की अवास्तविक गति से ऊष्मा का स्थानांतरण चालन कहलाता है। ऊष्मा की सबसे धीमी विधि, ऊष्मा स्थानांतरण की सबसे धीमी विधि, जहां पे याद रखोगे कि कणों की अवास्तविक गति से ऊष्मा का स्थानांतरण हो, जो सॉलिड के लिए, ठोस के लिए ऊष्मा स्थानांतरण का सबसे अच्छा माध्यम होता है। जबकि संवहन, कन्वेक्शन, यह कणों, इसमें कण गति करते हैं, कणों की वास्तविक गति के कारण ऊष्मा स्थानांतरण क्या कहा जाएगा, संवहन कहा जाएगा। और यह याद रखोगे यह लिक्विड और गैस में बेहतर होता है। विकिरण ऊष्मा स्थानांतरण की सबसे तेज विधि विधि है। और याद रखोगे क्योंकि यह निर्वात में होती है, वैक्यूम में होती है, याद रखोगे दोस्त, तो ये सबसे स्ट्रॉन्ग विधि है जो सॉलिड लिक्विड गैस किसी पर डिपेंड नहीं करेगी, निर्वात में भी हो जाएगी। कि सर क्या पृथ्वी, सर सूर्य से पृथ्वी तक ऊष्मा का आना, सर देखो चालन क्या होता है, ये क्या है सर, ये बर्फ का टुकड़ा है। क्या है महाराज? महाराज ये बर्फ का टुकड़ा है। और मैं सर क्या ये बर्फ का टुकड़ा मैं ऐसे सर क्या ऐसे देख रहा हूं, मुझे ठंडक का एहसास होगा, लेकिन जैसे मैं इस बर्फ के टुकड़े को इसे पकड़ लिया मुझे ठंडक का एहसास हो जाएगा। तो याद रखोगे कण गति नहीं करते, मुझे इससे कभी भी सर क्या तो ठंडक यहां पर अगर रख, यहां भी है ना सर, तो भी मुझे ठंडक का एहसास नहीं होगा जब तक मैं इसे यहां नहीं लगाऊंगा। सर क्या तो क्योंकि कण गति नहीं करते हैं। कि परिदर्श यंत्र का क्या उपयोग है, what is the use of the periscope. Sir periscope किस लिए प्रयोग करते हैं, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ। बढ़िया बढ़िया बढ़िया, बेहतर, शानदार, बेहतर है दोस्त, बढ़िया है। सर सारे मिलकर सेशन को लाइक कर दो यार, लाइक कितना ही कम है महाराज, महाराज कितना ही कम लाइक है, क्या ही चाहते हो, है ना। बढ़िया। <clears throat> देखो सर पेरिस्कोप कहां पे यूज होता है सर, याद रखोगे यह साइलेंट किलर्स में, किसमें इस्तेमाल करते हैं सर इसका, सर इसका प्रयोग करते हैं साइलेंट किलर में, साइलेंट किलर में इसका प्रयोग करते हैं, याद रखोगे किसमें करते हैं, साइलेंट किलर में। और याद रखोगे साइलेंट किलर किसे कहते हैं, पनडुब्बियों कहते हैं। सर देखो जो पेरिस्कोप है, देखो जो पेरिस्कोप है सर, तो याद रखोगे सर, याद रखोगे, देखो जो पेरिस्कोप है, याद रखोगे सर क्या, जो पेरिस्कोप है किस पे कार्य करता है, तो यह अपवर्तन के सिद्धांत पे कार्य करता है। यह अपवर्तन के सिद्धांत पर या यह परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। और पनडुब्बियों से बाहर के दृश्य को देखने में, पनडुब्बी लगी है और पनडुब्बी से बाहर के दृश्य को देखने में सर क्या, तो परिदर्श यंत्र का प्रयोग करते हैं, इस बात को आप याद रखोगे। यदि किसी वस्तु को गहरी खान की तली से ऊपर लाया जाए और पहाड़ की चोटी पर ले जाया जाए तो उसका भार अधिकतम कहां होगा? जरा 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 मुझे बताओ मेरे साहब कि यदि किसी वस्तु को गहरी खान की तली से उठाया जाए और कहां लाया जाए, पहाड़ की चोटी पर ले जाया जाए, तो उसका भार अधिकतम कहां पे होगा? खान की तली में, पृथ्वी के तल पर, पहाड़ की चोटी पर, या it will be equal at everywhere. Everywhere भार पूछा है, वेट पूछा है, बताओ महाराज। बढ़िया, बी बी बी, बिल्कुल बिल्कुल सरकार, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब होगा। याद रखोगे दोस्त की देखो सर पृथ्वी तल, पृथ्वी तल ये थोड़ा टेढ़ा हो गया पृथ्वी तल, इसको सीधा करते हैं। <clears throat> देखो समझना दोस्त, सर देखो कि अगर मैं बात करूं सर देखो ये रहा क्या, ये रहा आपका पृथ्वी तल। पृथ्वी तल से ऊपर जाने पर या पृथ्वी तल से नीचे आने पर, पृथ्वी तल से ऊपर जाने पर या पृथ्वी तल से नीचे आने पर याद रखोगे जी का मान क्या होता है, तो जी का मान घटता है। क्या होता है सर? घटता है, घटता है। मतलब जी का मान मैक्सिमम कहाँ होगा? पृथ्वी तल पर होगा, याद रखोगे। तो पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे जाओगे जी का मान घटेगा। जी का मान कहाँ सबसे ज्यादा होगा? तो पोल पर होगा, ध्रुवों पर होगा। चाहे अंटार्कटिका चले जाओ चाहे आर्कटिक चले जाओ, तुम्हारा वेट ज्यादा हो जाएगा। सर जी का मान, मान कम कहाँ पे होता है? तो यह इक्वेटर पर सर सबसे कम होता है। और जी का मान शून्य कहाँ पे होता है महाराज? तो शून्य कहाँ पे हो जाएगा? तो महाराज याद रखोगे सेंटर पर, केंद्र पर हो जाएगा सर क्या, तो पृथ्वी तल पर क्या होगा? मैक्सिमम होगा। और हर जगह समान सर क्या हो जाएगा सर, आपको याद रखोगे जो मास है वो हर जगह समान होगा। The capital G की वैल्यू जो हेनरी कैवेंडिश ने निकाली थी वो हर जगह समान हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाओ महाराज क्या कह रहा है सर, डायनेमो क्या है? एक मशीन है जिसका काम है, हुज वर्क is, name नहीं सर, काम है। बताओ सर डायनेमो क्या है सर? एक मशीन है। अब मशीन सर क्या है, तो मशीन को मैकेनिकल में लेके जाओगे भैया, मशीन क्या है, मैकेनिकल में लेके जाओगे, मशीन मैकेनिक्स है। अब जब ये मैकेनिक्स है तो ये क्या करता है, डायनेमो किस लिए होता है सर? तो मैकेनिकल से इलेक्ट्रिकल को बना देगा, याद रखोगे, मैकेनिकल से इलेक्ट्रिकल को बना देगा, याद रखोगे, है ना। बढ़िया, बढ़िया बढ़िया, बेहतर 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 है, शानदार है। भाई कहाँ हो सारे यार, कहाँ उतनी मेहनत कर रहा हूं तुम्हारे लिए, फिर भी नहीं दिख रहे हो तुम, है ना? बताओ। देखो सर, याद रखोगे कि डायनामो एक मशीन है जो यांत्रिक ऊर्जा को किसमें बदलता है, तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में चेंज करने का कार्य करेगा सर कौन? डायनेमो एक ऐसी मशीन होती है। नेक्स्ट आ जाओ कि यदि सामान्य पानी में कोई अंडा डाला जाए तो डूब जाता है, और यदि पानी में काफी मात्रा में नमक मिला हुआ हो तो उसमें अंडा डाला जाए तो क्या होता है? एक आसान सवाल है, बना देना है ना सर, बना देना। सर पानी में अंडा डाला जाए तो अंडा डूब जाता है, यदि पर यदि पानी में काफी मात्रा में सर क्या नीमक मिला दोगे तो क्या होगा? देखो अगर सामान्य पानी में अंडा डाला जाए तो अंडे का सर याद रखोगे तो अंडे का घनत्व क्या होगा? तो घनत्व ज्यादा होगा। अंडे का घनत्व क्या होगा सर? ज्यादा हो जाएगा, और जिसका घनत्व ज्यादा होगा वो वस्तु नीचे बैठ जाएगी, अंडा डूब जाएगा। लेकिन वहीं पर याद रखोगे कि नमक मिले हुए पानी में सर, सॉल्टी वाटर में नमक मिले हुए पानी में याद रखोगे सर क्या, तो अगर उसमें अंडा डाला जाएगा तो वो अंडा नहीं डूबेगा, क्योंकि अब पानी का घनत्व तो ज्यादा हो गया है तो अब पानी नीचे बैठ जाएगा और अंडा ऊपर तैरता रहेगा। याद रखोगे the egg will be completely submerged, no दोस्त, the egg will remain, नहीं सर, याद रखोगे सर क्या, the egg will float on the water, अंडा पानी पर तैरेगा, याद रखोगे। अंगोरा ऊन किससे प्राप्त होती है बताओ सर, अंगोरा ऊन किससे प्राप्त होता है, जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ। बढ़िया सवाल है दोस्त कि अंगोरा ऊन किससे प्राप्त होता है। बढ़िया बढ़िया, वेरी गुड। सर अंगोरा ऊन किससे प्राप्त होता है बताइए सर। बढ़िया, देखो आसान सवाल है, बना देना। देखो सर अंगोरा याद रखोगे बकरी की नस्ल है। अंगोरा किसकी नस्ल है? बकरी की नस्ल है। लेकिन जो अंगोरा ऊन है वो खरगोश से प्राप्त होता है। भेड़ द मैरिनो द बेस्ट है, याद रखोगे जो मैरिनो है वो भेड़ की सबसे अच्छी अच्छी नस्ल होती है, दैट इज द सर क्या, मैरिनो। तो आंसर विल बी खरगोश। ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। समुद्र का पानी का घनत्व तो बढ़ाया जाए जैसे जैसे, सर देखो समुद्र का पानी का घनत्व तो बढ़ता जाता है जैसे जैसे। अब देखो सर ये सवाल सर क्या अभी हमने एक सवाल पहले जिस सवाल किया वहां पे एक कॉन्सेप्ट बन जाएगा कि देखो जब घनत्व तो बढ़ेगा तो सर देखो जब घनत्व बढ़ेगा तो पानी नीचे बढ़ जाएगा, नीचे चला जाएगा, और घनत्व तो तब बढ़ेगा पानी का जब उसमें इंप्योरिटी होगी। जब क्या होगा सर, जब उसमें इंप्योरिटी ज्यादा होगी, और इंप्योरिटी सर समुद्र के पानी में कहां से आएगी, नमक से आएगी, तो गहराई बढ़ती है, एवं खारापन बढ़ता है, क्योंकि आपको पता है घनत्व जैसे जैसे बढ़ेगा पानी वो नीचे सेटल होगा, और घनत्व वाला पानी जब नीचे सेटल होगा तो जितना नीचे सेटल होगा उतना ज्यादा नमकीन पानी होगा, सो द गहराई व खारापन बढ़ता जाता है। याद रखोगे कि जल से भरे ग्लास के नीचे दबे कागज को शीघ्रता से ग्लास के नीचे जल को छिड़काए बिना ही खींचा जा सकता है। यह घटना किसकी है बताओ, है ना। क्या आपने सर क्या बड़े मैजिक शोज वोज देखे होंगे सर क्या कि देखो जैसे मान लो मैं करके दिखाऊं क्या, देखो अगर मैं नहीं कर पाया तो कोई मजाक नहीं उड़ाएगा। देखो जैसे मान लो ये रहा सर क्या, ये रहा, जैसे मान लो कि ये रहा पेन, ये रहा पेन, देखो मैं कर पाता हूँ कि नहीं, देखता हूँ। ये पेन रहा और मैं ऐसे खींचा, ओ भाई हो गया, ओ भाई हो गया। देखो फिर से जादू है तो दोबारा देखेंगे, फिजिक्स है ना सर, एवरीवेयर इज फिजिक्स, है ना, कि उसका मुस्कुराना भी फिजिक्स है, उसका सर क्या इतराना भी फिजिक्स है। देखो सर क्या ये अब इसको मैं अगर सर झटके से खींच रहा हूँ सर क्या, तो ये पेन नीचे नहीं आ रही है, लेकिन सर क्या ये कागज निकल आ रहा है। तो याद रखोगे सर ये क्या है, तो बताओ सर कि body is in motion want to be in motion. है जो कागज है ना सर, ये कागज है मोशन में, तो ये मोशन में रहना चाहेगा। है पेनवा इसके ऊपर थी ना, वो विराम थी, तो विराम रहना चाहेगी। और if a body is in motion want to be in motion, if body body is in rest want to be in rest, ये क्या है सर, ये जड़त्व का नियम है। और जड़त्व शब्द का प्रयोग सबसे पहले याद रखोगे दोस्त कि जड़त्व शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था सर, गैलीलियो नाम के महाराज ने किया था। बताओ सर किसने किया था, तो जड़त्व शब्द का प्रयोग सबसे पहले गैलीलियो ने किया था। और जड़त्व के गुण को न्यूटन ने अपनी बुक प्रिंसिपिया में लिखा था, याद रखोगे, है ना। बढ़िया है, शानदार है, है ना, बढ़िया। पेन आप पकड़ लिए सर, बोका का है क्या पेन कैसे, तो पेन कैसे पकड़ूंगा रे घोंचू, गजब गजब बेइज्जती है यार, हैं। नेक्स्ट आ जाओ कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम के प्रस्तुतकर्ता कौन है। देखो जो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल जो कांस्टेंट है वो वैल्यू किसी और ने दिया था, याद रखोगे, है ना, बताओ। लेकिन सर क्या इसको प्रस्तुत किसी और ने किया, बताइए। जब बेइज्जती है यार। आ जाओ देखो सर क्या कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम के प्रस्तुत का प्रस्तुतकर्ता कौन है, दैट इज द सर याद रखोगे द न्यूटन बाबा। देखो जो बाबा है सर कौन, न्यूटन बाबा ने क्या किया था, तो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का नियम दिया सर किसने, न्यूटन ने। और याद रखोगे जो सर देखो जो सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण या देखो जो कैपिटल जी की वैल्यू थी वो कैवेंडिश ने निकाली थी। न्यूटन का क्या सर, गति के नियम थे, गति के नियम, गति के नियम थे न्यूटन के, न्यूटन के, ठीक है। और केपलर के क्या थे सर? तो केपलर के गति के समीकरण थे, क्या सॉरी इनके ग्रहों की गति के नियम थे। इनके क्या थे सर? तो इनके ग्रहों के गति के नियम थे, गतों ग्रहों की गति के नियम थे, नियम थे। सर देखो जो गैलीलियो है इनके क्या है सर? तो इनके गति के समीकरण थे, ये इक्वेशन थे। इनके पास क्या थे? तो इनके पास इक्वेशन थे, इक्वेशन किसके? गति के। और जो कॉपरनिकस है इन्होंने बताया था कि सूरज है केंद्र और कुल ग्रहवा इसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। कि सूरज क्या है सर? सूरज सर याद रखोगे तो सूरज है सर क्या है? सचिवालय सहायक की नौकरी, और कुल जो लड़का लोग हैं इसके इर्द गिर्द चक्कर लगा रहे हैं, है ना, कि भैया भेटा जाए नौकरी, नौकरी भेटा जाए कैसे हूँ। तो सर क्या है, तो ये कॉपरनिकस ने कहा था कि सर सूर्य केंद्र है और सर सारे ग्रह इसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं, याद रखोगे, है ना। बढ़िया है कि प्रतिध्वनि सुनने का कारण क्या है, बताओ सर, बताओ सर कि प्रतिध्वनि सुनने का कारण क्या है, the the reason for the hearing the echo. कि भैया क्या सर, हेलो, सुनने का कारण क्या है बताइए सर। कि मैं यहाँ खड़ा हो गया और मैं पहाड़ों पर गया और पहाड़ों पर जाके सर कहा, मैंने कहा कि अरे ओ चंपा, मैंने एक बार चंपा कहा, लेकिन पहाड़ों से आवाज आई चंपा चंपा चंपा। हम की चंपा कहोगो से बतिया थी रे थी रे, हम तो एक के बार चंपा बोले हैं, उधरियों से आवाज आ रहा है। फिर हमको फिजिक्स पढ़ाया हमको Vivek Sir ने, मतलब हम ही ने हमको फिजिक्स पढ़ाया, तब मालूम चला कि चंपा तो खाली हम ही से प्यार करती थी, यहाँ इको हुआ है। और इको क्यों हुआ है? क्योंकि याद रखोगे कि ध्वनि तरंग का सर क्या हो गया, परावर्तन हो गया, रिफ्लेक्शन। और जब परावर्तन हुआ ध्वनि तरंग का तो सर क्या उसकी पुनरावृत्ति हो गई, उसकी रेपिटेशन हो गई, और उसे ही कहा गया क्या महाराज, तो उसे ही कहा गया इको। और इको सुनने के लिए न्यूनतम दूरी सत्रह मीटर और दो ध्वनियों के बीच का अंतर एक बटा दस सेकंड होना चाहिए, याद रखोगे महाराज। बढ़िया है, बढ़िया, बेहतरीन, बेहतरीन है, है ना, शानदार शानदार। मूवी में होता है ऐसे ही। अरे चलो आ जाओ। एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या क्या ही होगी महाराज, महाराज क्या ही होगी एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या। क्या बोला है, द रेडियस ऑफ कर्वेचर बोला है ना महाराज, बताइए, आ जाइए। बढ़िया बढ़िया, हर हर महादेव, ओम पार्वते पते नमः, हर हर महादेव, हर हर महादेव। आ जाओ। वो चंपा चमेली तू बहुत धोखेबाज निकली, हमें पढ़ लो बे। देखो आ जाओ सर, क्या एक समतल दर्पण, सर देखो वक्रता त्रिज्या क्या होती है, ये क्या है सर, यह एक गोला है ना, यह है गोला। अब इस गोले का सर कुछ ना कुछ रेडियस होगा, और इसके बीच की जो दूरी होगी वो कही जाएगी सर क्या, रेडियस ऑफ कर्वेचर। एक दो ओरी से काट दो, ऐसे काट दो दो ओरी से सर, दो दर्पण मिल गया, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण, दो दर्पण मिल गया सर, क्या ये मिल गया उत्तल दर्पण, ये मिल गया अवतल दर्पण, लेकिन जो बीच में है वो प्लेन मिरर। अब बताओ सर, देखो जो प्लेन है, पहले से प्लेन है, उसको सर कहां से रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालोगे, नहीं निकल सकता, याद रखो, इसलिए इसको इनफाइनाइट कहते हैं, याद रखोगे। रेडियस ऑफ कर्वेचर को ही सर क्या, तो देखो जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है वही सर क्या, वही point C centre of curvature भी बनता है, याद रखोगे। सर समतल दर्पण से बना प्रतिबिंब कैसा होता है, सीधा होता है, और सीधा याद रखोगे सर क्या, सीधा वस्तु हमेशा आभासी होती है, कि, कि आज के जमाने में कोई सीधा है ये सर क्या, ये सिर्फ आपका वहम है, हर सर क्या हर कोई टेढ़ा है, तो सीधा चीज हमेशा आभासी होती है, कोई मंजर नहीं है सीधा का, सीधा वस्तु हमेशा आभासी होती है। लेकिन समतल दर्पण पार्श्व उल्टा भी हो जाता है। क्या होता है महाराज, तो महाराज ये पार्श्व उल्टा भी हो जाता है, मतलब लेफ्ट का राइट दिखता है महाराज और राइट का लेफ्ट दिखता है, याद रखोगे। तो एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या सर क्या होती है, तो याद रखोगे अनंत होती है, इस बात को आप याद रखोगे। और समतल दर्पण का प्रयोग कैलाइडोस्कोप और पेरिस्कोप में करते हैं, याद रखोगे कि प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है उसके किससे, बताओ सर कि प्रकाश का रंग निश्चित करना है, डिटरमाइन करना है, डिसाइड करना है, फिक्स करना है, अजी कुछ भी करना है लेकिन करना है, तो the colour of light is determined by, बताइए महाराज किससे, बताइए महाराज। बढ़िया बढ़िया, नेट खत्म हो गया, पढ़ो जी। देखो महाराज क्या कह रहा है महाराज, सवाल देखना कि प्रकाश का जो कलर है वो डिसाइड करते हैं किससे सर, तो उसके तरंग दैर्ध्य से। अब देखो जितना ज्यादा तरंग दैर्ध्य होगा सर उतना लाल होगा, रेड होगा, और जितना कम तरंग दैर्ध्य होगा उतना वायलेट होगा सर, क्या बैंगनी होगा, लाल हो जाएगा, याद रखोगे। तो उसके वेवलेंथ से सर क्या, the colour of light is determined by, याद रखोगे सर क्या कि एगो वेव की लेंथ को वेवलेंथ कहते हैं, एक तरंग की दूरी को सर क्या कहते हैं सर, तरंग दैर्ध्य कहते हैं। और होता क्या है महाराज, तो ये हो गया क्रस्ट, ये हो गया trough, the crest plus trough, one crest plus one trough, क्या हो गया महाराज, एक श्रृंग और एक गर्त की दूरी वेवलेंथ होती है, जिसको लेमडा से दर्शाते हैं, और नापते किसमें है, लेंथ है ना, लेंथ दूरी है ना, और दूरिया को किसमें मापोगे, मीटर में ना मापोगे महाराज, किसमें मापोगे, तो मीटर में मापोगे। और नेक्स्ट आ जाओ, देखो नेक्स्ट क्या कहता है, निम्नलिखित पादप अंगों में समानतः श्वसन अंग कौन सा है, बताओ सर कि श्वसन अंग कौन सा है, बताइए जी महाराज, श्वसन अंग कौन सा है। अजी फूल होगा, पत्ती होगा, या जड़ है, या इनमें से कोई नहीं, कि फूल तुम्हें भेजा है खत में, फूल नहीं ये मेरा दिल है, बताओ सर क्या ही होगा। बढ़िया बढ़िया है महाराज, बढ़िया <clears throat> बेहतर है जी, बेहतर है, लेकिन लाइक तुम बेहतर नहीं कर रहे हो ना महाराज। लाइक एकदम हनना दो, एकदम गदर काट दो लाइक के साथ, है ना, बढ़िया। सर देखो जो पत्ती है, पत्ती, पत्ती क्या है सर? श्वसन अंग है, श्वसन। याद रखोगे जो रेस्पिरेशन होता है वो किसमें होता है? पत्तियों में होता है। सूर्य का प्रकाश पड़ता है तो फोटोसिंथेसिस होता है। अब देखो पत्तियों के अंदर है सर क्या, तो पत्तियों के अंदर है क्लोरोप्लास्ट। देखो ना जी महाराज कहाँ जाएगा ये सर, पत्तियों के अंदर है क्लोरोप्लास्ट। अब क्लोरोप्लास्ट के अंदर है महाराज क्या, the thylakoid, the thylakoid, the thylakoid. पत्तियों के अंदर क्या है महाराज, तो पत्तियों के अंदर है थाइलाकोइड। अब थाइलाकोइड के अंदर क्या है महाराज, द ग्रेना है, ग्रेना। अब सर थाइलाकोइड के अंदर क्या है सर, ग्रेना है। और ग्रेना के अंदर ही सर क्या होगा, तो फोटोसिंथेसिस हो जाएगा, और इसीलिए यह क्या है, श्वसन अंग है। अब यह फूल क्या है, तो फूल याद रखोगे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है सर। क्या है, रिप्रोडक्टिव, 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 रिप्रोडक्टिव है, रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव, ठीक है। क्योंकि फूल में ही सर क्या आपके स्टेमन होगा और फूल के अंदर ही सर क्या आपका ओवरी होगा, तो स्टेमन के पॉलन सैक से पॉलन ग्रेन निकलकर, मतलब सर क्या पराग कोश से पराग कण निकलकर उसी फूल के वर्तिका पे पहुंच के उसके अंडाशय तक जाता है, तो सर पॉलिनेशन हो जाता है। अजी याद रखिएगा इस बात को। सर जीवाणु में गुण सूत्रों की संख्या कितनी होगी? अब ये जीवाणु के बारे में हम क्या ही कहें भैया, ये वही जीवाणु है ना जिसकी खोज किसने की, लीवेनहॉक ने की। भैया ये वही जीवाणु है ना जिसका नाम किसने दिया, तो एहरनबर्ग ने दिया। किसने दिया महाराज? एहरनबर्ग ने दिया। अब पूछ रहा है महाराज की गुणसूत्रों की संख्या कितनी होगी? अजी एक होगी, दो होगी, चार होगी। अब जीवाणु क्या है सर, यूनिसेलुलर है ना, और एक कोशिकीय है। अब जब महाराज वो एक कोशिकीय है तो कितना ही क्रोमोसोम रखेगा, क्या ही करेगा ढेर रख के, एक ही रखता है, याद रखो क्या करता है, तो एक ही रखता है, इस बात को आप याद रखोगे, है ना। बढ़िया है महाराज, बढ़िया। नुप नुपूर्तन बेटी रे, बढ़िया। कंचन आर्या बहुत बढ़िया। हाँ, पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो, जीवन में पढ़ाई बहुत जरूरी है, है ना। हमारे पापा कहते हैं कि जिस व्यक्ति, देखो जो व्यक्ति शिक्षा विहीन है, जो व्यक्ति शिक्षा विहीन है दोस्त, याद रखोगे कि उसका अस्तित्व नहीं है, तो शिक्षा ज्ञान करो, शिक्षा प्राप्त करो कि रन बन में कहीं भी खड़े रहोगे ना तो तुम्हारा साथ सिर्फ तुम्हारी शिक्षा देगी और कोई नहीं देगा। तुम्हारे पास पैसा है ना, आज है कल खत्म हो जाएगा। तुम्हारे पास सर संपत्ति है तो आज है वो कल खत्म हो सकती है। तुम्हारे पास सर क्या है, तुम्हारे पास तुम्हारे दोस्त हैं, वो आज हैं वो कल तुम्हें छोड़ सकते हैं। लेकिन तुम्हारे पास सर क्या ज्ञान अगर है, तुम्हारे पास अगर विद्या है, तुम्हारे पास अगर नॉलेज है, वो तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ेगा और तुम्हें हर जगह प्रोटेक्ट करेगा। तो always be wise, always be intelligent, always be knowledgeable, याद रखना इस बात को हमेशा हमेशा, है ना। कि माचिस की तीली का काला भाग किसका बना होता है, बताओ सर, बताओ सर किसका बना होगा? बढ़िया।
इस दुनिया में सबसे बड़ा पाप होता है शिक्षा विहीन होना, याद रखोगे। <clears throat> देखो सर क्या कि माचिस के तीली का काला भाग मूलतः बना होता है, याद रखोगे, है ना, याद रखोगे। <clears throat> सर किसका? द रेड फॉस्फोरस का, रेड फॉस्फोरस से, फ्रॉम रेड फॉस्फोरस। <clears throat> याद रखना कि दुनिया में ना हर एक चीज टेम्पररी है, लोग आएंगे चले जाएंगे, लोग देखो लोग तुम्हारी जिंदगी में आएंगे चले जाएंगे, सिर्फ तुम्हारे साथ तुम्हारा ज्ञान टिकता है। और कहते हैं ना कि सर क्या कि धर्म प्राप्त होता नहीं कभी धन से, और मिलता नहीं मोक्ष भाग के कभी रण से। याद रखना सर, लड़ना तो पड़ेगा, हारो चाहे जीतो, जिंदगी है, लड़ना पड़ेगा। कहां तक भागोगे तुम, जहां तक भागोगे तुम्हारा अतीत तुम्हें वहां तक सर क्या पीछा करेगा, याद रखोगे। नेक्स्ट आ जाओ, हशीश नामक ड्रग निम्नलिखित में से किस वृक्ष के फूल से बनाया जाता है? दोस्तों देखो हशीश, हशीश जो है सर ये ड्रग दवा है सर, किस वृक्ष के सर क्या फूल से बनेगा बताओ। बताओ दोस्त कि सर क्या हशीश नामक ड्रग निम्नलिखित में से किस वृक्ष के फूल से बनाया जाता है? बताओ दोस्त, बढ़िया है, बेहतर है। देखो देखो जो हशीश नामक ड्रग है, जो हशीश नामक सर क्या ड्रग है, किससे बनता है सर? याद रखोगे भांग से। किससे दोस्त? भांग से, भांग से, भांग से बनता है, इस बात को आप याद रखो सर, किससे? हेम्प भांग से। नेक्स्ट आ जाओ सर, शर्करा के शोधन में प्रयुक्त विरंजक निम्नलिखित में से क्या है? Sir the bleaches used in refining of sugar are. Sir देखो कि शर्करा के शोधन में प्रयुक्त विरंजन निम्नलिखित में से क्या है? Sir bone black, the hydrogen peroxide, the chlorine या सल्फर डाइऑक्साइड। सर विरंजक, विरंजक क्या होगा बताइए? बढ़िया। और आपको पता है सर देखो नीम का, नीम का, पीपल का, इन तुलसी का पौधा 24 घंटे ऑक्सीजन देता है क्योंकि उसके अंदर सी ए एम कैम पाया जाता है, याद रखोगे। आज सर देखो, that is what, that is a bone black, that is what sir, bone black, bone black होगा इसका आंसर, बिल्कुल सही है, बिल्कुल बढ़िया, बोन ब्लैक। नेक्स्ट आ जाओ, कॉन्टैक्ट प्रक्रिया में सल्फर डाइऑक्साइड को सल्फर ट्राइऑक्साइड में परिवर्तित करने की प्रक्रिया क्या कही जाए? बताओ सर कि कॉन्टैक्ट प्रक्रिया में, बताओ सर कि सल्फर डाइऑक्साइड को सल्फर ट्राइऑक्साइड में परिवर्तित करने की प्रक्रिया क्या कही जाएगी? बताइए सर, इसको क्या कहते हैं? ये उष्मा शोषी होगा, ये उष्मा क्षेपी होगा, ये सर क्या ये अनुत्क्रमणीय होगा या अपचयन होगा? बताइए दोस्त क्या होगा? ये हमेशा ही गलत हो जाता है।
कोई बात नहीं, याद रखोगे क्या होता है सर, याद रखोगे ये कैसी अभिक्रिया होती है, तो ये हमेशा हमेशा सर ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है, दैट इज द एक्सोथर्मिक, ये हमेशा एक्सोथर्मिक होगी। नेक्स्ट आ जाओ कि तापमान को जीरो डिग्री सेल्सियस से कम करने के लिए बर्फ में मिलाया जाने वाला पदार्थ कौन सा है। सिंपल है सर कि सर देखो तापमान को जीरो डिग्री सेल्सियस से कम करने के लिए सर क्या आपको, सर क्या आपको देखो जो मेल्टिंग पॉइंट है, जो द्रवणांक है, जो जो मेल्टिंग पॉइंट है उसे कम करना है, और उसे कम करने के लिए बर्फ में क्या ही मिलाया जाएगा, द NaCl मिला दोगे सर, क्या सोडियम कार्बोनेट द <clears throat> sir क्या द Na2CO3 मिला दोगे, magnesium sulphate the MgSO4 मिला दोगे, या CaCO3 मिलाओगे, बताओ। <clears throat> सिंपल है दोस्त, याद रखो दोस्त क्या हो जाएगा, देखो सोडियम क्लोराइड नमक, नमक सर देखो नमक मिलाओगे तो सर क्या तापमान कम भी हो जाएगा और तापमान ज्यादा भी हो जाएगा। सर देखो जब आपको बॉइलिंग पॉइंट क्या करना है, इंक्रीज करना है, तब भी NaCl मिलाते हैं, और जब आपको मेल-, जब आपको मेल्टिंग पॉइंट डिक्रीज करना है तब भी NaCl मिलाते हैं। इसके दो उदाहरण देखना कि देखो जब आपको खाना अच्छा पकाना होता है, आलू को सर देखो जब आप आलू उबालते हो सर क्या मान लो सर क्या कि मकुनी बनाना है आलू का, आलू का मकुनी बनाना है तो क्या करोगे आप, आलू में हल्का सा नमक वमक मिला के उसको बॉयल करोगे कि अच्छे से बॉयल हो जाए। लेकिन जब आप वहीं पर सर क्या आप आइसक्रीम खाते हो तो आइसक्रीम का देखो जो टिप होता है, जो उसका एंड पॉइंट होता है, वहां पे वो हल्का नमकीन लगता है। क्यों? क्योंकि वहां पे सॉल्ट मिलाते हैं कि वो जो याद रखोगे जो आइसक्रीम है वो जल्दी ना पिघले और जो आलू है वो जल्दी उबल जाए, याद रखोगे, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों पर जाते हैं, यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों पर जाते हैं तो जी का मान क्या होगा, बताओ सर, बताओ। यदि हम भूमध्य रेखा से कहां जाएंगे, ध्रुवों पर जाएंगे। आसान सवाल है, बताओ। बढ़िया, thank you Veer Singh Meena join करने के लिए। मकुनी नहीं जानते तुम लोग, तुम लोग हाँ तुम लोग तो अंग्रेज हो ना। आलू का पराठा जी, पराठा, हम्म, यानी कि अंग्रेज नु हवस तो मकुनी क्या होता है, हैं? गोईठा बुझाला, गोईठा कि वो कि सर जी गोईठा क्या होता है। देखो सर कि यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुव पर जाएंगे तो देखो जो जी का मान है वो क्या होगा सर, वो इंक्रीज करेगा, वो बढ़ेगा। याद रखोगे सर क्या, तो वो हमेशा बढ़ेगा क्योंकि जी का मान भूमध्य रेखा पर इक्वेटर्स पे क्या होता है, तो इक्वेटर पर यह मिनिमम होता है, मिनिमम। याद रखोगे सर क्या ये मिनिमम होता है। और याद रखोगे सर देखो जब पोल्स पे क्या होगा, पोल्स पे ये मैक्सिमम होगा, तो अगर मिनिमा टू मैक्सिमा वैल्यू जाओगे तो इंक्रीज होगा ना सर, इंक्रीज होगा, याद रखोगे, है ना। हाँ तो लंदन से पूरी खत्म होते तभी ना यहाँ आते हो। <clears throat> अच्छा, कि मक्खी के लार्वा को क्या कहते हैं, the imago, the pupa, the maggot, the tadpole. बताओ सर कि मक्खी के लार्वा को क्या ही कहा जाएगा, अच्छा सवाल है, बताइए। हमारे इधर आलू का पराठा ही कहते हैं, तो लंदन से ना हो तुम। हाँ हमरा पता बा गोबर से, हाँ तो ठीक है बा, गोईठा चिन्ह तारा, ठीक है बा।
सर कैसे हैं अभिषेक कुमार? ठीक है जी, आप कैसे हैं? देखो महाराज क्या कह रहे हैं सर, मक्खी के लार्वा क्या है सर? देखो जो प्यूपा है सर, देखो जो प्यूपा है किसका है सर, याद रखो। देखो दोस्त, देखो जो प्यूपा है, प्यूपा किसका होता है सभी जानते हो सर, किसका? रेशम का होता है, रेशम है ना कि रेशम का कीड़ा। देखो सर, देखो जो रेशम का कीड़ा होता है तो रेशम के कीड़ा के लार्वा को क्या कहते हैं? प्यूपा कहते हैं। मैगॉट मक्खी के करते हैं, मक्खी जो मक्खी का लार्वा होता है उसे मैगॉट कहते हैं। सर टैडपोल किसका होता है महाराज? तो याद रखोगे यह मेढक का होता है। मेढक का लार्वा टैडपोल, प्यूपा का रेशम का कीड़ा, मैगॉट हो जाएगा मक्खी का। So the answer will be option number third, याद रखोगे। बढ़िया, बेहतर है, शानदार है, बढ़िया है, धुआंधार है। नेक्स्ट आ जाओ कि टिटनेस के रोग को इस नाम से भी जानते हैं। सर कि सर क्या टिटनेस के रोग को इस नाम से भी जानते हैं? बढ़िया है, बताओ। देखो सर क्या कह रहा है कि टिटनेस के रोग को इस नाम, सर देखो जो टिटनेस है किससे होगा? बैक्टीरिया से। बैक्टीरिया कौन सा bacteria? The Bacillus tetani, the Clostridium tetani. Sir देखो जो टिटनेस है, टिटनेस हो सर क्या द बैसिलस टिटेनी और क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी नाम के बैक्टीरिया से, जीवाणु से होगा। सर देखो जब यह रोग होता है तो आपकी जो मांसपेशियां होती हैं वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगी, वो क्या वो संकुचित हो जाएंगी, जिससे सर क्या इंसान अंग्रेजी का तीन बन जाता है ना सर, क्या टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, जो जबड़ा होगा जबड़ा लॉक हो जाएगा और इंसान की मांसपेशियों में मूवेबल मूवेबल नहीं होती है, याद रखोगे। तो इस रोग को कहते हैं लॉक जॉ, याद रखोगे। कुकुर खांसी ये भी बैक्टीरिया से होता है, हीमोफिलिस पर्टुसिस नाम के। और सर याद रखोगे टिटनेस का इलाज दो इंजेक्शन, एक एटीएस का इंजेक्शन होता है जिसे एंटी टिटनेस सीरम कहते हैं, और एक डीपीटी का टीका होता है, the diphtheria pertussis tetanus, that is the lock jaw, याद रखोगे। बढ़िया है, है ना, शानदार, बढ़िया है। नेक्स्ट आ जाओ कि प्रकाश संश्लेषण कहां होता है, where does photosynthesis takes place. देखो भैया ये भी आसान सवाल है कि केंद्रक में, क्रोमो में, क्लोरो में, लाइसोसोम में। भैया प्रकाश संश्लेषण बताओ भैया कहां होगा? केंद्रक में तो हो ही नहीं सकता, वो तो ब्रेन ऑफ द सेल है। क्रोमोप्लास्ट ये रंगीन वाला है, है ना, लवक के ही हिस्सा है, लेकिन क्लोरोप्लास्ट यही ना होगा महाराज। सर क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या होता है सर? तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है क्लोरोफिल, जो क्या है, जो कैटलिस्ट है। सर देखो जो क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल है, जिस वजह से पत्तियां हरी होती हैं। इस क्लोरोफिल के अंदर क्या है सर? थैलाक्वाइड है। क्या है सर? थैलाक्वाइड है, थैलाक्वाइड। और ये थैलाक्वाइड सर क्या सिक्के की आकृति होती है। इसके अंदर क्या है महाराज? तो इसके अंदर है स्टोमेटा। इसके अंदर क्या है महाराज? तो इसके अंदर है स्टोमेटा, जिससे क्या होता है, इससे पत्तियां खुलती और बंद होती हैं। और इसके अंदर क्या है महाराज?
ग्रेना है, ग्रेना। और यहीं पे क्या होता है, फोटोसिंथेसिस हो जाएगा। और ग्रेना के अंदर क्या है महाराज, तो इसके अंदर है सर महाराज मैग्नीशियम। और मैग्नीशियम ही सर क्या पत्तियों को एनर्जी देता है, पौधों को एनर्जी देता है, याद रखोगे तो ये पूरी की पूरी प्रोसेस याद रखोगे द क्लोरोप्लास्ट. और प्रकाश संश्लेषण सर क्या, the C six H twelve O six का बनना सर प्रकाश संश्लेषण है। लिख दे का कहीं कहीं लिख दे क्या, देखो ना महाराज the six C O two को मिला दो ट्वेल्व एच टू ओ से और लगा दो यहाँ पे सनलाइट और क्लोरोफिल और निकाल दो यहाँ से C six H twelve O six plus six O two, oxygen निकल गया है ना, बढ़िया है जी। नेक्स्ट आ जाओ कि रक्त का कौन सा घटक शरीर के अंगों को ऑक्सीजन पहुंचाता है। यह भी कोई सवाल है जी महाराज, बताइए सर कि हमको ऑक्सीजन चाहिए और कौन पहुंचाएगा, हमें को नहीं पता होगा। बढ़िया है <clears throat> कि जब तक सूरज चांद रहेगा Vivek Sir का नाम होगा। भारत माता की जय, Vivek Sir की जय। धन्यवाद महाराज। अभिषेक कुमार जी की बहुत बहुत, अभिषेक कुमार जी की जय, है ना, thank you Abhishek Kumar ji. आइए देखिए दोस्त कि रक्त का कौन सा घटक शरीर में अंगों को ऑक्सीजन सर, आरबीसी। अरे ये वही आरबीसी है ना जो सबसे ज्यादा है। अरे ये वही आरबीसी है जिसकी खोज स्वेटरडम और मेल्फिंगी ने की। अरे ये वही आरबीसी है जिसका नाम एंटोनी वॉन लिवेनहॉक ने किया। ये वही आरबीसी है जो बोन मैरो में बनता है। ये वही आरबीसी है जो स्प्लीन में इकट्ठा होता है। ये वही आरबीसी है जिसके अधिक होने से रेड ब्लड कैंसर होता है। ये वही आरबीसी है जिसके घटने से एनीमिया होता है। अरे ये वही आरबीसी है जो 90 से 120 दिन तक जिंदा रहता है। अरे ये वही आरबीसी है, याद रखोगे, जिसके मरने के बाद यह प्लीहा में जाता है, जिसे सर क्या आरबीसी की कब्रगाह कहते हैं। अरे ये वही आरबीसी है जो मैमल्स के क्या में नहीं जिसके मैमल्स के न्यूक्लियस में नहीं पाई जाती, याद रखोगे। और ये वही ना आरबीसी है जिसकी संख्या 50 से 55 लाख है। और इसके अंदर ही सर क्या हीमोग्लोबिन है जो क्या करेगा, जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन का कार्य कर देगा, पूरी बॉडी में ऑक्सीजन को फैला देगा, याद रखोगे। अरे वही ना आरबीसी है, बोलो ना, आई बात समझ में। सर मोटर वाहनों में अपूर्ण दहन कारण प्रदूषण होने का कारण क्या है? भैया गाड़ी चला रहे हो, बताओ भैया, तो जब गाड़ी चला रहे हो, जब गाड़ी चला रहे हो महाराज, तो उसमें जो ईंधन है, जो फ्यूल है, वो पूरी तरीके से बर्न नहीं हुआ, और जब अपूर्ण दहन है तो क्या निकलेगा? CO2, SO2, CO2 और CO, केवल SO2, SO2 और CO। बताओ दोस्त क्या हो जाएगा? बढ़िया है ना महाराज, बढ़िया सवाल है, बताइए सर क्या हो जाएगा? देखो जब भी आपको सर, जब भी कोई फ्यूल है, जब भी कोई ईंधन है, ईंधन जब ईंधन पूरी तरीके से जलेगा, पूरी तरीके से, तो क्या बनाएगा सर? तो कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा। और जब ईंधन सर क्या होगा, आधा जलेगा, अध जला, आधा जलेगा तो कार्बन मोनोऑक्साइड। और ये सर याद रखोगे ये बहुत हानिकारक होता है, याद रखोगे। तो सर क्या CO2 और कार्बन मोनोऑक्साइड का बनना, इसीलिए कहते हैं कि अंगीठी जलाकर कमरे में नहीं सोना चाहिए, क्योंकि वो कार्बन मोनोऑक्साइड बनाएगा। अब कार्बन मोनोऑक्साइड आपके ब्लड में डिसॉल्व होगा, और जब ब्लड में डिसॉल्व होगा ये दम घोटू गैस है, दम घुट जाएगा और इंसान की मृत्यु हो जाएगी। सर इसीलिए कहते हैं कि कभी भी कमरे में अंगीठी जलाकर नहीं सोना चाहिए। ढेर गर्मी लग रहा है तो इलेक्ट्रिक हीटर लगवा लो, नहीं तो रात भर में टाइम बोल जाओगे, याद रखोगे। बोलो राधे राधे, आई बात समझ में? बोलो हाँ या ना, बोलो आई बात समझ में?
नेक्स्ट आ जाओ कि किसी गैस को द्रव में बदलने के लिए सबसे सरल विधि कौन सी है, बताओ सर। और ये सवाल आपका आज का गृह कार्य है। अरे बाबू घर से बना के भी कुछ आओ ना कि सब कुछ यही है। बताओ सर, ये आपका होमवर्क है, जवाब जरूर देना। रचिता एक ऐसी बेटी है जो डेली जवाब देती है, और एक, एक आध दो बच्चे और आ जाते हैं, लेकिन रचिता एक ऐसी जो डेली जवाब देती है, बाकी सब वही लोल हैं, लोले लोल हैं सब। आ जाओ। अब देखो सर, आप सभी को पता है सर, देखो आप सभी को पता है, देखो दोस्त क्या कि देखो बीपीएससी एक्सपर्ट से आपके सर क्या मुफ्त क्लासेस चल रही हैं। कहां पे? सुपर कोचिंग बीपीएससी चैनल, एक चैनल है आपका सुपर कोचिंग बीपीएससी, सब्सक्राइब करो यार, कलेक्टर बनेंगे बीपीएससी सुपर कोचिंग से ही पढ़ेंगे, फ्री में पढ़ा रहा हूं Science, और क्या चाहिए। लेकिन तुमको क्या भैया, तुमको तो पूरी खाने लंदन जाना है। सर देखो टेक्स्ट बुक लेके आया सुपर कोचिंग, यहाँ पे crack Bihar government jobs with India super teacher, जहां पे bihar cgl, दरोगा, सचिवालय, एसआई, पुलिस कांस्टेबल, इन सब की तैयारी एक सब्सक्रिप्शन में हो जाएगी। और देखो वो एक सब्सक्रिप्शन के साथ खास क्या है, the one stop solution for all need of Bihar government job aspirant in single subscription, जहां पे 15 से अधिक video courses by super teachers, साढ़े छह सौ से अधिक Mock Tests, 200 से अधिक Study Notes और 1500 से अधिक daily live classes by expert. और देखो पढ़ाएगा कौन, the current affair queen Richa Sharma ma'am, Soni Vijay ma'am आपको पढ़ाएंगी, Guru Rahman sir the GS king, और साथ ही साथ मेरी Science स्पेशल बैच, आप सभी के लिए मेरी Science स्पेशल बैच इस बैच में इंक्लूड होगी। तो आप सर क्या विवेक के कोड सर याद रखोगे, विवेक के कोड लगा लोगे और सर क्या तो आपको यह मैक्सिमम Discount में मिल जाएगा। देखो करना क्या है सर, देखो आपको करना क्या है, बस अपने फोन में जाना। ऐसे सर क्या आपके पास फोन है, ऐसे फोन में जाओगे और कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पे जाना है और क्या एंटर करना है, टेक्स्ट बुक। टेक्स्ट बुक सर्च करोगे, ये खुल के आएगा सर आपके सामने बहुत बढ़िया तरीके से। और सर क्या ये सब वेरीफाई वेरीफाई बाद में करेंगे। आपको क्या करना होगा सर, यहाँ पे जाना है, सुपर कोचिंग सेलेक्ट करना है। सुपर कोचिंग सेलेक्ट कर लिया है ना, अच्छा भाई, और यहाँ पे अपना गोल सेलेक्ट करोगे। क्या है सर, आप हो bihar cgl के बच्चे, बस एक बार क्लिक कर दो bihar cgl, और जैसे आप bihar cgl क्लिक करोगे देखो नवीन कुमार सिंह, ऋचा शर्मा, गुरु रहमान, सोनी विजय, ये सारे टीचर। देखो मेरा कंप्लीट कोर्स, मेरा Science का कोर्स, मेरे साथ नवीन सर, मोना शेखावत सर, क्या पंकज चौबे सर, इन सबकी क्लासेस आपको सर क्या याद रखोगे आपको मिल जाएगी। तो आप आज ही जाओ, इस बैच को परचेस करो और साथ ही साथ सर क्या टेक्स्ट बुक का पास भी यहाँ पे ले सकते हो। आप जाओगे, इस बैच को परचेस करोगे, कूपन कोड लगा लेना विवेक के, मैक्सिमम से मैक्सिमम Discount मिल जाएगा आपको इस बैच में, याद रखो सर क्या तो आपको यहाँ पे मैक्सिमम से मैक्सिमम Discount मिल जाएगा। तो आज ही जाओ, इस बैच को परचेस करो और सर क्या अपने सिलेक्शन को इंश्योर करो। और ये सारी खास बातें हैं। और हम हूं तो Science पढ़ा रहे ना, अरे बाबू हम हूं से Science पढ़ना है ना, तो आओ बैच में एकदम गर्दा उड़ाते हैं, विवेक के कोड लगा लेना। Till then God bless you, जय हिंद, वंदे मातरम। आपके माँ पापा की उम्र बहुत लंबी हो, लेकिन बिना शायरी कैसे महाराज, ए महाराज बिना शायरी के कैसे, ऐसे कैसे महाराज, <clears throat> सुनना, ऐसे कैसे महाराज, ऐसे कैसे चले जाएंगे, है ना। <clears throat> <clears throat> देखो समझना सर क्या है कि <clears throat> देखो राहुल सिंह, देखो सर क्या कह रहा है कि तुम्हारे निगाहों में देखा तो जाना, कि तुम्हारी निगाहों में तो देखा तो जाना, यही है ठहरना और यही है ठिकाना। कि तुम्हारी निगाहों में देखा तो हमने ये जाना कि यही है ठहरना, यही है ठिकाना। और जब तुम्हारे बाहों में आकर तुम्हें करीब से देखा तो जाना, कि जब तुम्हारे बाहों में आकर करीब से देखा तो जाना, अरे यही तो है जीना और यही तो है मरना। सारी कायनात एक ज़र्रे में छोड़ आए हम, कि सारी कायनात एक ज़र्रे में हम छोड़ आए हम, अरे वो तीनों लोगों का सुख एक तरफ और तू मेरे लिए है अनमोल खजाना, और तेरी आंखों में देखा तो ये जाना, अरे यही है ठहरना और यही है ठिकाना और यही है ठिकाना। तेरे हाथ थाम कर तुझसे लाख वादे कर, कि तेरा हाथ थाम कर तुझसे लाख वादे कर, अरे तेरे साथ ही है सात फेरों को लेना, अरे तेरी आंखों में तो देखा तो जाना कि यही है ठहरना, कम वक्त यही है ठिकाना। So thank you, God bless you, जय हिंद, वंदे मातरम। आपके माँ पापा की उम्र भर भर के लंबी हो कि वो आपके सक्सेस को अपनी आंखों से देखें। सो थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू सभी को। <clears throat>